पहला प्रश्न, कौन सा शहर तमिलनाडु का मैनचेस्टर कहलाता है? कोयम्बटूर, चेन्नई, सलेम या कोई नहीं? सही जवाब आपके ऑप्शन में हो जाएंगे कोयम्बटूर, याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखिए, हिंदी का भी कराऊंगा, हिंदी का शाम को कराऊंगा। देखिए अगला प्रश्न, सेकंड नंबर प्रश्न देखिए, पनामा नहर जोड़ता है पनामा नहर को किससे जोड़ता है जी? पोर्ट सईद से, कोलोन से, होनोलुलु से या लाल सागर से? बहुत ही अच्छा प्रश्न है, ध्यानपूर्वक देखिएगा। आयुष राजपूत जी, कुमार सिंह जी, बहुत अच्छे, वेरी गुड, नाइस परफॉर्मेंस दोस्त। इसी तरह से करते चलिएगा सारे प्रश्नों को। और एक बात ध्यान रखिए कि आपके एग्जामिनेशन के लिए सभी प्रश्न अत्यंत महत्वपूर्ण है। बिल्कुल हिंदी का कराऊंगा भाई, लेकिन शाम को कराऊंगा, क्योंकि Geography मैंने शुरू से पढ़ा है तो Geography का मेरा पहला प्रायोरिटी बनता है। और इसके बाद एक वीडियो आपका ऑलरेडी सारे क्वेश्चन बैंक का आएगा ऑब्जेक्टिव का, जिसमें कि सब क्वेश्चन बैंक क्लियर हो जाएगा। और एक दो तीन घंटे का सब्जेक्टिव का वीडियो चलेगा, जिसमें कि आपका सारा सब्जेक्टिव क्लियर हो जाएगा। देखिएगा तो पनामा नहर जोड़ता है, किसको जोड़ता है? ऑप्शन बी आपका हो जाएगा कोलोन से। अगला प्रश्न देखिएगा, संदेशों का आदान प्रदान क्या कहलाता है? मोस्ट वीवीआई रखिएगा इस बार के एग्जामिनेशन के, यानी कि 3 फरवरी को ये प्रश्न पूछा जा सकता है। प्रश्न आपका क्या है भाई कि संदेशों का आदान प्रदान क्या कहलाता है? दूरसंचार, वक्तव्य या परिवहन या संचार। तो क्या हो जाएंगे? बहुत अच्छा, ऑप्शन डी आपका संचार हो जाएगा। ऑप्शन में देखिए सारे ऑप्शंस आपको एक जैसे लग रहे हैं, लेकिन यहाँ पर आपको ध्यान देने की बात है। प्रश्न पूछ रहा है कि संदेशों का आदान प्रदान क्या कहलाता है दोस्त, ध्यान रखिएगा संदेशों का आदान प्रदान आपका संचार कहलाता है। क्या? संचार कहलाता है। ऐसे भी पूछ जाएगा संचार से आप क्या समझते हैं, तो जब संदेशों का आदान प्रदान होता है उसी को संचार कहते हैं। आप सिंपल सा अपनी भाषा में इसका जवाब लिख सकते हैं, तो ध्यान दीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न देखिए, एसेन कहाँ है? 4 नंबर प्रश्न देखिएगा, जो भी प्रश्न है सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट है, एग्जामिनेशन में 100% लड़ेंगे तो करते रहिएगा। सेट 1 टू 5 करवा दीजिए प्लीज सर। हाँ मॉडल सेट करवा दिया हूँ दोस्त, करवा दिया हूँ, बस उसका सब्जेक्टिव जो है ना, सब्जेक्टिव क्वेश्चंस में उसका Geography का जल्द से जल्द अपलोड कर दूंगा, आप लोग देख लीजिएगा। अभी समय बहुत है, एक दिन में आप लोग आसानी से कंप्लीट कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए देखिए यहाँ पर प्रश्न है एसेन कहाँ है, तो याद रखिएगा सही जवाब आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी नहीं होगा, सही जवाब आपका ऑप्शन सी जर्मनी हो जाएगा। आप लोग भी कर रहे थे, ध्यान रखिए। चावल या धान की खेती संबंधित है, किससे संबंधित है? रोपण कृषि से, ट्रक कृषि से, भूमध्य सागरीय कृषि से या गहन निर्वहन कृषि से। देखिए चावल या धान की खेती के बारे में पूछ रहा है कि ये किससे संबंधित है। आवाज सभी को क्लियर है?
जर्मनी हो जाएगा। आप लोग भी कर रहे थे, ध्यान रखिए। चावल या धान की खेती।
यस, आवाज तो क्लियर है। तो देखिएगा चावल या धान की खेती किससे संबंधित होती है, तो गहन निर्वहन कृषि से इसका संबंध होता है दोस्त। तो याद रखिएगा 5 का आपका डी होगा। अब देखिए आप वायरल क्वेश्चन के चक्कर में मत रहिए, मैं खुद बताता हूँ। ये जो लोग वायरल वायरल झूठ मूठ का लिख रहे हैं ना कि दो प्रश्न 2 तारीख को यही में यही आएगा, 1 तारीख को यही में ही आएगा, वैसा कुछ नहीं होने वाला है। सब पुराना पुराना जो मन कर रहा है वो वीडियो अपलोड कर दे रहा है, आप लोग उसके चक्कर में पड़े हुए हैं। तो ऐसा नहीं, आप लोग बिल्कुल अपने माइंड से सारा चीज़ जो भी आपने पढ़ा उसको रिवीजन कर लीजिए, वही काम आएगा। हाँ होता है माना कि क्वेश्चन थोड़ा सा आउट हो जाता है, लेकिन तो एग्जाम के बस कुछ मिनट पहले ही, तो ऐसा नहीं है कि जो लिख दिया गया वही होगा। तो आप लोग रिवीजन पे ध्यान दीजिए, जो रिवीजन कीजिएगा वही आपके लिए अत्यंत महत्वपूर्ण रहेगा। देखिए सिक्स नंबर प्रश्न, भारत के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के बारे में क्या सही है? घटता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, स्थिर है या स्थिर है? बिल्कुल यह बढ़ता जा रहा है, तो ऑप्शन भी आपके सही जवाब हो जाएंगे। देखिए सारा प्रश्न मैंने करा दिया है, लेकिन फिर से एक बार रिवीजन करा दे रहा हूँ। और इसी का नाम मैंने बुलेट सीरीज रखा था पिछले साल, वही पीडीएफ है, मैं पढ़ा रहा हूँ आपको, ध्यानपूर्वक देखिएगा। किस वस्तु का निर्यात उदारीकरण के बाद बढ़ा है? तो देखिए उदारीकरण जब होता है तो उदारीकरण के बाद हमारे यहाँ पूछा जा रहा है कि किस वस्तु का निर्यात जो है ज़्यादा जो है वो बढ़ा है। तो देखिए जब भी उदारीकरण हुआ तो ज़्यादा हमारे यहाँ इंजीनियरिंग का जो सेक्टर था इसमें बढ़ोतरी हुई है। बिल्कुल सी वाले सही हैं, ध्यान रखेंगे। कुछ नए प्रश्न भी देखने के लिए मिलेंगे। भारत के देखिए प्रश्न के, भारत के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में किस महादेश की महत्वपूर्ण भूमिका है? किस महादेश की महत्वपूर्ण भूमिका है जी? भारत के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में किस महादेश की महत्वपूर्ण भूमिका? अफ्रीका, एशिया, यूरोप या अंटार्कटिका? एशिया, अफ्रीका, यूरोप या अंटार्कटिका, बताइएगा। भारत के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में किस महादेश की भूमिका ज्यादा है, सबसे ज्यादा? तो याद रखिएगा सही जवाब आपका ऑप्शन भी हो जाएंगे एशिया, क्योंकि एशिया में ही ना सब इंपॉर्टेंट देश है। समझ में नहीं आया तो बोलिएगा, मैं कंसेप्ट देकर समझाऊंगा, लेकिन भूलना नहीं है। थोड़ा सा लंबा वीडियो होगा तो होगा, लेकिन सारे चीज़ों पे कंसेप्ट दे दूंगा। ऐसे मैं अभी आपको टिक आउट करा करा कर पढ़ा रहा हूँ ताकि आप लोग का रिवीजन हो जाए। देखिए नाइन नंबर प्रश्न देखिएगा, किस पर्वत पर ऊटी पर्यटक केंद्र अवस्थित है? ऊटी पर्यटक केंद्र किस पर्वत पर अवस्थित है दोस्तों? नौ का ऑप्शन बी हो जाएगा नीलगिरी, नौ का ऑप्शन बी हो जाएगा नीलगिरी, याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखिए दस नंबर प्रश्न, किस नगरीय क्षेत्र में प्रवासी जनसंख्या का अंश सर्वाधिक है? किस नगरीय क्षेत्र में प्रवासी जनसंख्या का अंश जो है वो सर्वाधिक है? देखिए यहाँ पर प्रश्न, प्रश्न देखिएगा, प्रश्न पूछता है किस नगरीय क्षेत्र में प्रवासी जनसंख्या का अंश सर्वाधिक है? मुंबई, दिल्ली, चेन्नई या कोलकाता? सही जवाब क्या हो जाएंगे? बहुत अच्छे। एक तो देखिए ऊपर में एक टेलीग्राम का लिंक आपको दिया गया, उसको आप ज्वाइन कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है आपके लिए। मैं नहीं बताऊंगा किस चीज़ के लिए इंपॉर्टेंट है, लेकिन आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा। हमारे बच्चे हैं, हम लोग, आप मेरे पर विश्वास करके पढ़ रहे हैं तो ज़रूर थोड़ा ज्वाइन कर लीजिएगा पाँच छः दिन के लिए, बाद में उसको रिमूव कर देना है, ठीक है। गेस सेंड कर दिया हूँ भाई, सेट मैंने हिंदी का सेंड कर दिया, बस इंग्लिश का कल सेंड कर दूंगा, क्योंकि आज आप लोग हिंदी का प्रेशर में हैं, तो इंग्लिश का कल आपके एग्जाम देकर आने आने तक सारा चीज़ मैं यहाँ पे ऑलरेडी रेडी करके रखूंगा। बस आप लोग आइएगा, उसको रिवाइज मारिएगा, एग्जाम देने जाइएगा, ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है। देखिए किस नगरीय क्षेत्र में प्रवासी जनसंख्या का अंश सर्वाधिक है? सही जवाब आपके सबसे ज़्यादा मुंबई में है ना जी, तो मुंबई याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखिएगा, अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न संख्या ग्यारह नंबर, बहुत अच्छा प्रश्न है। प्रश्न पूछता है कि खरीफ फसल की कृषि ऋतु क्या है? माने कि खरीफ फसल जो होती है वो किस ऋतु में होती है? ऑप्शन देखिए, अक्टूबर से मार्च, अप्रैल से जून, सितंबर से जनवरी या जून से सितंबर। आंसर कीजिएगा।
अलीसा जी, खुशी राजपूत जी, चलिए बहुत अच्छे बहुत अच्छे। रागनी ओझा जी, नंबर अच्छा लाना है सभी को। और या एक बात याद रखिए, एग्जामिनेशन में प्रश्न ना भी आए, मान लीजिए जैसे आपको पंद्रह न पंद्रह क्वेश्चन बनाना है और आपको बारह ही आ रहा है, लेकिन फिर भी आपको पंद्रह में पंद्रह टच करके आना है, जितना दे दिया है ऊपर बनाने के लिए। शॉर्ट में जैसे आपको मान लीजिए पंद्रह क्वेश्चन बनाने के लिए बोल रहा है तो आपको पंद्रह क्वेश्चन कुछ भी बनाकर आना है। आपने इतना पढ़ा है, मैंने इतना बहुत बात बोला है, आपने मेरी बातों को सुना है, तो आप उन्हीं बातों को लिख कर आइएगा, लेकिन प्रश्न छोड़कर नहीं आइएगा। कुछ भी हो जाए, कुछ भी हो जाए, प्रश्न छोड़ के नहीं आना है, एक भी प्रश्न नहीं छोड़ के आना है, नंबर मिल जाएगा। देखिए खरीफ फसल की कृषि ऋतु क्या है? अक्टूबर से मार्च, अप्रैल से जून, सितंबर से जनवरी, जून से सितंबर। हाँ, केवल ऑब्जेक्टिव जो है वो आपका ऑब्जेक्टिव थोड़ा सा जो है उसको आपको ध्यान में रखना होगा। बाकी सब्जेक्टिव के लिए मैं कह दे रहा हूँ, अगर प्रश्न ना भी बने फिर भी आपको प्रश्न बना के लाना है। वो कैसे बना बताऊंगा मैं आपको आज शाम के क्लास में। देखिए ग्यारह नंबर प्रश्न है आपका, पूछता है कि खरीफ फसल की कृषि ऋतु क्या है। सही आंसर आपका क्या हो गया, ग्यारह का आप लोगों ने भी किया है ऑप्शन नंबर डी, तो जून से सितंबर। याद रखिएगा, कहीं मिस्टेक हो तो जरूर बताइएगा, क्योंकि अभी मैं जल्दी जल्दी से सारे प्रश्नों को अटेम्प्ट करवा रहा हूँ, क्योंकि अभी हम लोग दो सौ नब्बे प्रश्न यानी कि तीन सौ प्रश्न अभी हम लोग करने वाले हैं इस क्लास में, आज के इस क्लास में, अभी के इस क्लास में जितना भी सारा प्रश्न है Geography का सबको रिवाइज मारेंगे। देखिए ब्राजील के कॉफ़ी बागान को क्या कहा जाता है, तो ब्राजील के कॉफ़ी बागान को फिजेंडा के नाम से जाना जाता है, तो याद रखिएगा इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगला देखिए, बिस्कुट उद्योग किस उद्योग से संबंधित है, तो बिस्कुट उद्योग जो होता है ये उपभोक्ता उद्योग के अंतर्गत आता है। सारा प्रश्न टेलीग्राम पे आपको पहले करा दिया गया, बस रिवीजन की आवश्यकता है ताकि आप भूले नहीं, बस रिवीजन। चौदह नंबर प्रश्न देखिएगा, बाह्य स्रोतीकरण सहायक होता है, तो ये होता है दक्षता सुधारने के लिए, कीमतों को घटाने के लिए, विकासशील देशों में रोजगार को बढ़ाने के लिए। तो ऑप्शन ए बी सी तीनों सही है, इसलिए ऑप्शन डी आपका हो जाएगा। इनमें से सभी आपको पता है ना, बाह्य स्रोतीकरण का मतलब होता है, अगर हम लोग अपनी भाषा में बोले तो ठेका देना। मैंने आपको बहुत बार इसके बारे में पढ़ाया है, बहुत अच्छे अच्छे कंसेप्ट आपको ऑब्जेक्टिव में ही पढ़ाते समय मैंने दिया है, तो उम्मीद है कि मैं जितने भी स्टूडेंट हैं सबको याद ही होगा। चलिए अगला प्रश्न देखिएगा, शहनवाज कबाड़ देना है, गर्दा उखाड़ देना है कल के एग्जाम में। ममता कुमारी जी, खुशी राजपूत जी, देखिए हिंदी इंग्लिश अगर अच्छा चला गया एग्जाम ना, हिंदी इंग्लिश अच्छा चला गया तो फिर आपका सब एग्जाम अच्छा जाएगा। अगला देखिए पंद्रह नंबर, क्योंकि बाकी एग्जाम का जिम्मेदारी मेरे ऊपर है भाई, Geography, पॉलिटी, हिस्ट्री जो भी है, साइकोलॉजी है, सोशियोलॉजी है, इन सब में तो मेरा जिम्मेदारी है। बाकी हिंदी इंग्लिश आप लोग कर लीजिए अच्छे से, उसमें भी कुछ मैंने आपको हेल्प करा है, आ, कुछ आपके ग्रामर के पोर्शन वाले कुछ क्वेश्चन थे वो मैंने दिया, जिसमें से ऑब्जेक्टिव आपके एटलीस्ट चालीस क्वेश्चन तो हर साल मैच कर जाते हैं, तो इस बार भी मैच कर ही जाएंगे, तो आराम से, टेंशन नहीं है। बालाघाट मैंगनीज क्षेत्र किस राज्य में स्थित है, प्रश्न पूछता है, सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए मध्य प्रदेश में। टेंशन मत लीजिए इंग्लिश का, आपको टेंशन नहीं लेना है, आप कल एग्जाम देकर तो आइए, आप एग्जाम देकर आइएगा, आप देखिएगा कि आपके लिए सारा इंपॉर्टेंट चीज़ मैंने यहाँ पे तैयार करके रख रखा है, बस आपको रिवाइज मारना है और एग्जाम देने चले जाना है, तो आप टेंशन मत लीजिए ना।
अगला देखिए, मणिपाल सॉफ्टवेयर तकनीकी पार्क कहाँ में है? देखिए मणिपाल सॉफ्टवेयर कल पूछा था, कल प्रश्न था हम लोग का एक कि प्रौद्योगिकी पार्क से आप क्या समझते हैं, तो याद रखिएगा प्रौद्योगिकी पार्क से आप क्या समझते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आपके सब्जेक्टिव में आ सकता है। अभी प्रश्न है कि मणिपाल सॉफ्टवेयर तकनीकी पार्क कहाँ में है, सही जवाब आप लोगों ने ऑप्शन क्या किया है, बी कर्नाटक, तो बच्चे बी लगा रहे हैं। चलिए अगला देखिएगा प्रश्न, निम्न में से कौन एक तृतीय क्रियाकलाप है? आखेट, मछली पकड़ना, कृषि या व्यापार। कौन है जी तृतीय क्रियाकलाप के अंतर्गत में आप किसे रख सकते हैं? हाँ परसों से है, बहुत बच्चे का परसों से है, कोई ना कोई ना कोई ना, हिंदी नहीं है कोई बात नहीं है। हर हर महादेव, हर हर महादेव। आप लोगों की अर्जी लग चुकी है, बागेश्वर धाम वाले महाराज के बारे में आप लोग जानते हैं ना, अर्जी लग चुकी है, बस मतलब अर्जी लगा हुआ है, बस आपको थोड़ा सा मेहनत करना है, रिवीजन करके, रिवीजन मेहनत कुछ नहीं करना है, जितना बता रहे हैं बस उतना करके जाना है। सब्जेक्टिव में भी आपको ही नहीं देखना है कि क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, सब मेरे पास अवेलेबल है, बस आपको उन चीज़ों का रिवीजन तो कर लीजिए, आप इन सभी प्रश्नों का रिवीजन कर लीजिए, सेम टू सेम प्रश्न देखने के लिए मिलेगा यार। देखिए निम्न में से कौन एक तृतीय क्रियाकलाप है? आखेट, मछली पकड़ना, कृषि या व्यापार आपके जो है वो तृतीय क्रियाकलाप के अंतर्गत आ जाते हैं। अगला प्रश्न देखिएगा, प्रश्न संख्या 18, निम्न में से कौन राजधानी नगर है? कानपुर, दुर्ग, चंडीगढ़ या बोधगया? देखिए सिंपल सा प्रश्न है, अच्छा प्रश्न है। तो कौन जो है वो राजधानी नगर है? तो चंडीगढ़ आपका राजधानी नगर है, याद रखिएगा जी। आदित्य जी जय बागेश्वर धाम सरकार, जय जय जय। देखिए सर मेरा पंचानवे आएगा सर, बहुत अच्छे। यहाँ देखिए अगला प्रश्न, देखिए हिंदी में क्या है, अगर आपने लेखक का नाम याद कर लिया है और ग्रामर आपने याद कर लिया है, आपको लेटर लिखने आता है, आपको एप्लीकेशन लिखने आता है, आपको संक्षेपण करने आता है, टेंशन ही नहीं है, नब्बे नंबर ऐसे ही आ गया आपको। आपने कभी नहीं बुक पढ़ा, हिंदी का लिटरेचर आपने नहीं पढ़ा है, लेकिन थोड़ा सा आप अभी के टाइम में केवल उसके एक लेखक का नाम याद कर लीजिए, लेखक की जीवनी के बारे में एक आध दो पढ़ लीजिए, वो भी कौन जो प्रीवियस ईयर में पूछा गया है ना बगल के, जैसे 2023 में आप एग्जाम दे रहे हो तो 2022, 2021 और 2020 तीन को कंप्लीट करके चले जाइए बस। आपके लिए एसए के लिए मैं बोलता हूँ पर्यावरण प्रदूषण पे लिख के चले जाइए ना, पर्यावरण प्रदूषण याद करके चले जाइए, याद करके चले जाइए, आपका आराम से हो जाएगा। तो आप देखिए कि कौन सा प्रश्न तीन साल का, बस पिछले का तीन साल का आप सब्जेक्टिव के लिए देख लीजिए, आपका आसानी से हो जाएगा। निम्न में कौन राजधानी नगर है? कानपुर, दुर्ग, चंडीगढ़। तो चंडीगढ़ आपके सही जवाब हो जाएंगे। अगला प्रश्न देखिएगा 19 नंबर कि मानव भूगोल का जनक किसे कहा जाता है? स्ट्रॉबो को, टॉलमी को, हैकेल को या रैटजेल को? तो मानव भूगोल के जनक रैटजेल हैं, हम लोग भूगोल पढ़ते आ रहे तो याद है। अगला देखिएगा नेक्स्ट प्रश्न है 20 नंबर। 20 नंबर कहता है निम्न में से कौन सा एक लौह अयस्क नहीं है? एंथ्रासाइट, हेमेटाइट, लिमेनाइट, मैग्नेटाइट। रात ही को पढ़ाया हूं ना जी, कल रात में ही मैंने आपको सब्जेक्टिव में पढ़ाया था। प्रश्न हुआ था कि निम्न में से लौह अयस्क, चार लौह अयस्क के नाम लिखें, उसमें आंसर था आपका हेमेटाइट, मैग्नेटाइट, लेमोनाइट। एंथ्रासाइट जो होता है वो आपके कोयले का प्रकार है।
तो याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखिए इक्कीस नंबर कहता है कि अधिवास की लघुत्तम इकाई क्या होती है, यानी कि जो रहने का जो घर होता है, अधिवास होता है, उसकी सबसे छोटी इकाई को हम लोग क्या नाम देते हैं, तो क्या नाम देते हैं, पल्ली नाम देते हैं, याद रखिएगा। अगला देखिए, कस्बा थोड़ा सा उससे बड़ा हो जाता है। बाईस नंबर देखिए कि दो देशों के बीच का जो व्यापार होता है वो क्या कहलाता है, तो दो देशों के बीच का जो व्यापार होता है दोस्तों वो आपका कहलाता है आपका ऑप्शन बी, ऑप्शन बी अंतर्राष्ट्रीय व्यापार कहलाता है। अभी बताइए आप लोग, सर आपसे कुछ कहना है, अभी बताइए, अभी मैंने यहाँ पे 22 प्रश्न कराया, आप बताइए 22 प्रश्न में से आपको ऐसा लगा कि आपको एक भी प्रश्न नहीं कराया गया था? आपको ऐसा लगा कि 22 प्रश्न में से एक भी प्रश्न नहीं कराया गया था? ऐसा है ही नहीं, आपको ऑलरेडी मैंने सारे प्रश्न करा दिए हैं। लेकिन कहा जाता है ना कि लास्ट टाइम में अगर आप रिवीजन नहीं कीजिएगा तो मतलब सब पढ़ाया हुआ बेकार हो जाएगा, इसीलिए मैं रिवीजन करा दे रहा हूँ। आप लोग रिवीजन के तौर पे इन सभी प्रश्नों को देख लीजिए, बहुत अत्यंत महत्वपूर्ण है। चलिए अगला प्रश्न देखिए यहाँ पे, चलिए स्टार्ट करते हैं। प्रश्न देखिए जी, प्रश्न कहता है, दिखाई दे रहा है सभी को? देखिए प्रश्न देखिए कह रहा है कि निम्न में से कौन जो है सबसे महत्वपूर्ण जूट उत्पादक क्षेत्र है? Krishna delta, Ganga delta, Narmada delta या कावेरी डेल्टा। याद रखिएगा जूट उत्पादक की बात की जा रही है, सही आंसर आपके ऑप्शन भी हो जाएंगे। सबसे ज्यादा आपके गंगा डेल्टा पे ही जूट का उत्पादन होता है, ठीक है, तो सबसे ज्यादा गंगा, गंगा डेल्टा पे ही होता है। सर टोटल याद था मुझे, लव you sir, geography में पंचानवे आएगा, सब में आएगा, सब में। बस जितना है रिवीजन करके जितना बता रहा हूँ, सड़सठ बच्चे अड़सठ बच्चे जितने बच्चे हैं बस रिवीजन करके जाइए। कभी भी वायरल क्वेश्चन के चक्कर में ना रहिए कि लिख दिया सबकी वायरल क्वेश्चन है लड़ेगा, उसको तो देखिए ही नहीं, दम मत देखिए। अगला देखिए, दिमाग डाइवर्ट हो जाएगा आपका। अगला देखिए 24 नंबर प्रश्न है आपका, रबी की फसल पैदा होती है शीत ऋतु में, वर्षा ऋतु में, ग्रीष्म ऋतु में या सभी ऋतु में। 24 का सही आंसर आपका ऑप्शन हो जाएगा शीत ऋतु में। चलिए बहुत अच्छे भाई, बहुत अच्छे। अगला प्रश्न देखेंगे शाह नितेश जी, 25 नंबर प्रश्न आपका है कि निम्न में से कौन एक ऊर्जा का गैर परंपरागत स्रोत है? गैर परंपरागत स्रोत है। लाल मोहम्मद जी, अब समझना क्या भाई, अब आप जितना कमेंट कर सको, आप तो आपके पास ऐसा जुनून आ जाना चाहिए कि आपको मेरे बोलने से पहले यहाँ पे आंसर दे देना चाहिए, तब जाकर पता चलेगा कि हाँ आपको अपने आप में खुद, क्योंकि देखिए मैं एक प्रश्न आपको नीचे पहले से दिखा दे रहा हूँ। क्यों दिखा दे रहा हूँ? मैं इसलिए दिखा दे रहा हूँ ताकि जिनको पहले से पता रहे, मेरे बताने से पहले वो आंसर को कर दें, उनके अंदर एक संतुष्टि आ जाएगा कि ना भाई मेरी तैयारी अच्छी है, अब हमको कोई टेंशन नहीं है, हमको कुछ नहीं करना है, आज अब चुपचाप एडमिट कार्ड लेना है, एग्जाम देने चले जाना है, है कि नहीं? तो आप लोग आंसर करते चलिए। देखिए तो प्रश्न हमारा था कि निम्न में से कौन एक ऊर्जा का गैर परंपरागत स्रोत है। देखिए आपके एग्जामिनेशन में ऐसे पूछ सकता है सब्जेक्टिव में, मैं फिर कह दे रहा हूं कि आपको हाँ, आपको इतना ध्यान रखना है, कोई बच्चे कुछ लिख रहे थे वही मैं पढ़ रहा था, आपको इतना ध्यान रखना है, ऐसे भी पूछ सकता है कि गैर परंपरागत स्रोत ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोत के कुछ उदाहरण दीजिए, तो आपको ध्यान रखना होगा। तो प-, प्रश्न भी पूछा है तो 25 का बच्चों ने लगाया है, चलिए आप लोग 26 भी कर दिए, बहुत अच्छे बहुत अच्छे। 25 का आप लोगों ने डी किया था ना जी, तो 25 का डी सही है आपका सौर ऊर्जा। अगला देखिए 26 नंबर, निम्न में से कौन सा जो नगर है वो नदी तट पर अवस्थित नहीं है? पटना, आगरा, भोपाल या कोलकाता। सही जवाब आपके हो जाएंगे ऑप्शन सी, याद रखिएगा आगरा जो है वो तो आपके, अ, नदी के तट पर अवस्थित नहीं है, सॉरी आगरा थोड़ी, भोपाल ना, ऑप्शन सी हो जाएगा 26 का आपका ऑप्शन सी भोपाल हो जाएंगे। <laughs> देखिए मिस्टेक नहीं करना है। अगला देखिए, क्योंकि बच्चे देखेंगे लास्ट टाइम है, लास्ट टाइम कोई मिस्टेक हम लोग का किसी का जीवन भी बर्बाद कर सकता है, इसलिए मिस्टेक नहीं। रागिनी ओझा जी समझ में आ रहा है? रागिनी ओझा कितना नंबर आ सकता है? अगर सब्जेक्टिव करा देंगे तो 70 में 70 लाने का चांस लगाइएगा, 69 एटलीस्ट 65 प्लस सभी का आना चाहिए। देखिए यहाँ पर प्रश्न, निम्न में से कौन सा राज्य नरोड़ा नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र से संबंधित है? तो नरोड़ा नाभिकीय ऊर्जा से आपका जो नरोड़ा नाभिकीय ऊर्जा जो है संयंत्र से संबंधित कौन है? तो सही जवाब आपके हो जाएंगे ऑप्शन नंबर बी, याद रखिएगा उत्तर प्रदेश, ठीक है, option number B Uttar Pradesh. अगला प्रश्न देखिएगा, विश्व का सबसे लंबा झील जलमार्ग कौन है? देखिए 2018 का प्रीवियस ईयर का बहुत ही अच्छा सा प्रश्न है और ये प्रश्न को रिपीट करने का चांस इस बार एकदम 100% श्योर बनता है, तो आप लोग अभी सुन लीजिए। अब ऐसा हो सकता है क्या, इतना भी आपका दिमाग कमजोर हो सकता है कि जिस प्रश्न को आज आपने देखा है क्या आप उन प्रश्नों को 3 तारीख को भूल जाएंगे? 3 तारीख के अरे भाई 5 बजे के बाद आप भूल जाइएगा ना, 3 तारीख के 5 बजे के बाद भूल जाइएगा। मैं कभी नहीं आपसे पूछने जाऊंगा कि बताइए कि विश्व का सबसे लंबा झील जल मार्ग कौन है, लेकिन अभी याद रख लीजिए, अभी के लिए माइंड में सेट कर लीजिए। आपका सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी, याद रखिएगा, याद रखना है ग्रेट लेक सेंट लॉरेंस जलमार्ग। अगला देखिएगा, चॉकलेट में कौन सा पदार्थ उपयोग होता है? तो कोको जो होता है वो चॉकलेट में उपयोग किया जाता है, तो कोको आपके सही जवाब हो जाएंगे, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, किस वर्ष भारत को इंटरनेट की सुविधा प्राप्त हुई थी? तो भारत के, भारत को इंटरनेट की सुविधा जो प्राप्त हुई थी दोस्तों ऑप्शन बी आपके उन्नीस सौ पंचानवे में, तो उन्नीस सौ पंचानवे आप लोग याद रखिएगा, बहुत अच्छे हैं। उन्नीस सौ अंठानवे से रेगुलर रूप से शुरुआत हुआ था, लेकिन उन्नीस सौ अंठानवे आपके ऑप्शन नहीं है, इसलिए उन्नीस सौ पंचानवे ध्यान में रखिएगा। अगला देखिए, मोहाली सॉफ्टवेयर तकनीकी पार्क कहाँ में है? प्रश्न आपसे पूछ रहा है, सही जवाब आपके ऑप्शन में हो जाएंगे चंडीगढ़ में आपके मोहाली सॉफ्टवेयर तकनीकी पार्क है, याद रखेंगे, बहुत अच्छा प्रश्न है। विजयनगर इस्पात केंद्र किस राज्य में अवस्थित है? दोस्तों विजयनगर का संबंध आप लोगों को पता है, तमिल, ये विजयनगर का संबंध कर्नाटक से है, और सिंपल सा है, विजयनगर इस्पात के बारे में पूछा है तो कर्नाटक आपके हो जाएंगे। बच्चा पूछ रहा है सर गुजरात में कौन सा ऊर्जा है प्लीज। अरे गुजरात में आपके, कल तो मैंने पढ़ा था, गुजरात में आपके पवन ऊर्जा का भी सोर्सेस है, गुजरात में आपका नाभिकीय ऊर्जा, मतलब गुजरात में बहुत सारी ऊर्जाओं का ऊर्जा, तो बिहार छोड़ के बाकी भारत के और भी अन्य राज्य है ना, बिहार और यूपी को छोड़ के, वहाँ पे अनेक तरह की फैक्ट्रियाँ हैं, बहुत बहुत मतलब वहाँ पे भी जो रोजगार के साधन उपलब्ध हैं, तो ध्यान रखिएगा।
देखिए बत्तीस का ऑप्शन है कर्नाटक हो जाएगा। अगला देखिएगा तैंतीस नंबर प्रश्न, नम ध्यान रखिए सारे प्रश्नों को देख कर जाइए। दो सौ दो सौ प्लस प्रश्न भी कराऊंगा और 200 प्लस प्रश्न में से बताइए जी, इतना हम लोग का किस्मत खराब है कि 300 प्रश्न करेंगे जिसमें से 35 को क्वेश्चन नहीं लड़ेगा, हो सकता है? आप लोग बताइए। इतना तो नहीं, इतना भी हम लोग बुरे नहीं हैं कि ऐसा हो सकता है। तो चूंकि जब मैं 300 प्रश्न अभी करा दूंगा तो उसमें से 35 प्रश्न भी नहीं मैच करेगा, 100% मैच करेगा दोस्त, काहे परेशान हो रहे हैं। देखिए दुर्ग लौह अयस्क उत्पादक क्षेत्र है, दुर्ग लौह अयस्क उत्पादक क्षेत्र कहाँ में? झारखंड में, उड़ीसा में, मध्य प्रदेश में, छत्तीसगढ़ में। तो याद रखिएगा सही आंसर आपका हो जाएगा दुर्ग लौह अयस्क क्षेत्र कहाँ में है, तो बहुत अच्छे आप लोगों ने किया है ऑप्शन डी, ऑप्शन डी याद रखिएगा सही है आपका, तो ऑप्शन डी आपका हो जाएगा छत्तीसगढ़। वो मैं ऐसे ही बोल रहा हूँ क्योंकि ये ऑलरेडी पहले से ही गेस है भाई, तो टेंशन नहीं लेना। वो मैं आपको उत्साह बढ़ाने के लिए ऐसे बोल रहा हूँ कि 300 प्रश्न पढ़ा रहा हूँ जिसमें से 35 प्रश्न नहीं मैच करेगा, ये तो मैं आपको केवल उत्साहित करने के लिए बोल रहा हूँ। ऑलरेडी ये सिलेक्टेड प्रश्न है तो कैसे नहीं आएगा। अगला प्रश्न देखिएगा, भारत की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत उत्तरी भारत में बसता है, प्रश्न आपसे पूछ रहा है। तो उत्तरी भारत में तो सब बस जाता है जी, लगभग उत्तरी भारत में ही लगभग आपके कितने बस जाते हैं, प्रश्न आपसे पूछा है। मतलब देखिए कहा जाता है कि ये जो है, देखिए ध्यान दीजिएगा, एक भाग, दो भाग, तीन भाग, तो उत्तरी भारत में ही तीन भाग मतलब क्या होता है, क्रॉस कर लेता है, मतलब कि टोटल का क्या होता है वन थर्ड, ठीक है, वन थर्ड जो हो जाता है वो उत्तरी भारत में ही बसता है आपका, तो याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न देखिए, विश्व का सबसे बड़ा तृतीयक क्रियाकलाप कौन सा है, प्रश्न पूछता है बार बार, बहुत अच्छा प्रश्न है, बच्चे कंफ्यूज भी होते हैं इस प्रश्न में, तो कंफ्यूज नहीं होना है। देखिए प्रश्न को, प्रश्न पूछ रहा है कि विश्व का सबसे बड़ा तृतीय क्रियाकलाप कौन सा है, खनन, पर्यटन, गायन या शिक्षण। खनन, पर्यटन, गायन या शिक्षण। खुशी राजपूत जी, साबिया शेख जी, चलिए देखिएगा, तो विश्व का सबसे बड़ा तृतीय क्रियाकलाप पर्यटन हो जाएगा। सभी को याद रखना चाहिए, जितने बच्चे जुड़े हैं पर्यटन याद रखेंगे। अगला प्रश्न देखिए, मसाई क्या है, तो मसाई एक तरह की जनजाति है, याद रखना है। अगला प्रश्न देखिएगा, निम्न में कौन राजधानी नगर है। देखिए राजधानी नगर आपसे पूछा जा रहा है, तो राजधानी नगर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा पटना हो जाएगा, जमशेदपुर, मैसूर, मथुरा नहीं है। तो याद रखिए राजधानी नगर, सांस्कृतिक नगर, इन सभी से प्रश्न आपके एग्जामिनेशन में बनने के चांसेस बहुत ज़्यादा बनते हैं, तो ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखिएगा, भारत में राज्यों की कुल संख्या कितनी है, तो अभी टोटल भारत में 28 राज्य हैं, याद रखना है रागिनी ओझा जी, साथ साथ आयुष राजपूत जी आप भी याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखिएगा, निम्न में से कौन एक जनसंख्या परिवर्तन के कारक नहीं है, तो मैंने आपको बताया है कि जन्म, मृत्यु और प्रवास, जन्म, मृत्यु और प्रवास, ये सब आपके जनसंख्या के परिवर्तन के कारक होते हैं। अगर ज़्यादा जन्म या कम जन्म तो भी जनसंख्या का परिवर्तन, अगर कम मतलब ज़्यादा संख्या में जन्म हुआ, ज़्यादा संख्या में मृत्यु हुआ तो भी होगा, मतलब कि जन्म हो गया, मृत्यु हो गया, प्रवास मतलब आपको पता है जब व्यक्ति अपने अच्छे शैक्षणिक सुविधाओं के लिए रोजगार की तलाश में क्या करता है, एक जगह से दूसरी जगह चल जाकर बस जाता है, पलायन कर जाता है, उसी को हम लोग कहते हैं प्रवास। तो प्रवास, जन्म, मृत्यु, ये सब जनसंख्या परिवर्तन के कारक हैं, इसलिए ऑप्शन बी आपका आवास हो जाएगा, जो कि ये जनसंख्या परिवर्तन का कारक नहीं है। क्लियर है?
अगला प्रश्न देखिएगा, चालीस नंबर प्रश्न देखिए कि नौ निश्चयवाद के प्रवर्तक कौन है? रैटजेल, टेलर, हम्बोल्ट या बलास। तो याद रखिएगा नौ निश्चयवाद के प्रवर्तक जो हैं दोस्तों, याद है आपको तीन विचारधाराओं के बारे में, कौन कौन? एक निश्चयवाद विचारधारा, थोड़ा सा मैं अपना आपको फेस भी ऑन कर लूं ताकि आप लोग मेरे एक्सप्रेशन से भी समझ पाए, नहीं तो मे भी हमें लगता है थोड़ा सा आपके लिए फायदा होगा। मैं दिख रहा हूं जी सबको? कहाँ थे हम लोग नौ निश्चयवाद वाले में? चलिए देखिएगा प्रश्न है आपका चालीस नंबर प्रश्न। देखिए आप लोग, प्रश्न कहता है दोस्तों कि नौ निश्चयवाद के प्रवर्तक कौन है? तो आपको पता है मैंने तीन विचारधाराओं के बारे में आपको पढ़ाया था, याद है? एक आपके संभववाद विचारधारा, दूसरा आपका पर्यावरणीय निश्चयवाद, और मतलब पहला पर्यावरणीय निश्चयवाद, दूसरा आपको संभववाद के बारे में, और तीसरा आपको नौ निश्चयवाद के बारे में। पर्यावरणीय निश्चयवाद में आपको पता है कि लोग प्रकृति को अपना स्वामी मानते थे। संभववाद में क्या हुआ कि लोग मतलब थोड़ा थोड़ा प्रकृति पे अपना छाप छोड़ने लगे, संभावनाओं को उत्पन्न करने लगे, तो ये भी याद रखिएगा। और आपके नौ निश्चयवाद में होता है कि जब संभववाद और पर्यावरणीय निश्चयवाद दोनों की अवधारणाओं को मिक्स किया जाता है, दोनों को मद्देनजर रखा जाता है, उसी को कहा जाता है आपका नौ निश्चयवाद। तो नौ निश्चयवाद देने वाले कौन थे? तो टेलर साहब थे, तो टेलर आप लोग याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न आप देखिए कि निम्न में से कौन सा एक विरल जनसंख्या वाला नहीं है। देखिए दोस्त, विरल मतलब होता है कम, विरल मतलब होता है कम। मान लीजिए क्या लिख रहे हैं आप सर, क्वेश्चन सबको नया याद दिला देंगे, एग्जाम आने बाद स्टेटस लगाएंगे, पैंतीस में पैंतीस मारेंगे। चलिए कोई ना कोई ना, अभी यहाँ पर प्रश्नों को कीजिए, मैं जो बोल रहा हूँ वो कीजिए। सफक प्रवीण जी, साविया शेख जी, सर दिख रहा है, चलिए वेरी गुड। देखिए प्रश्न मैं अभी बोला हूँ आपसे, निम्न में से कौन एक विरल जनसंख्या वाला नहीं है? तो ध्रुवीय प्रदेश, भूमध्य रेखीय प्रदेश, दक्षिण पूर्वी एशिया, अटाकामा। तो याद रखिएगा विरल का मतलब होता है कम जनसंख्या वाला, ठीक है, विरल का मतलब होता है कि कम जनसंख्या वाला। अब थोड़ा बड़ा दिख रहा होगा। तो विरल का मतलब होता है दोस्तों कम जनसंख्या वाला। तो बताइए इसमें से कौन जो है वो कम जनसंख्या वाला आपका क्षेत्र है, बताइए फटाफट से आंसर कीजिए आप लोग, आंसर कीजिएगा, फटाफट से आंसर करते जाइए, तब तक मैं आपके चैट सेक्शन को देखूं। चलिए वेरी गुड। रागिनी ओझा जी, ममता कुमारी बहुत अच्छे। सॉरी सर मैं लेट हो गया। कौन लिख रहे हैं? और नोटिफिकेशन क्यों नहीं आया? कोई ना, नोटिफिकेशन अब यूट्यूब भेजेगा जी, भर दिन से वीडियो अपलोड कर रहा है, नोटिफिकेशन थोड़ी भेजेगा, ठीक है। तो कम कम जनसंख्या वाला कहाँ है? नहीं भाई, सी कैसे होगा? देखिए विरल पूछ रहा है, विरल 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 पूछ रहा है, तो विरल में क्या हो जाएगा बताइए? विरल में क्या हो जाएगा?
सघन मतलब क्या होता है? अच्छा हाँ सॉरी सॉरी, सघन जनसंख्या, विरल जनसंख्या वाला नहीं है। बहुत अच्छे बहुत अच्छे, नहीं था, वेरी गुड, यानी कि ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी कि सघन पूछ रहा है तो ये क्या है? सघन है। सघन मतलब ज्यादा घना बसा हुआ है। मैं नहीं को नहीं देखा था इसीलिए मुझे लगा कि शायद नहीं होगा। क्लियर? तो बहुत अच्छे दोस्त, वेरी गुड। अगला प्रश्न देखिएगा, प्रश्न संख्या बयालीस नंबर कि निम्न में से कौन प्राचीन नगर है? प्राचीन का मतलब क्या होता है? प्राचीन का मतलब होता है पुराना। याद रखिए प्राचीन का मतलब क्या होता है? पुराना होता है। तो प्रश्न पूछ रहा है कि निम्न में से कौन जो है वो प्राचीन नगर है? भोपाल, गंगानगर, पटना या जमशेदपुर? बताइएगा कौन प्राचीन नगर है आपका? भोपाल, गंगानगर, पटना या जमशेदपुर? प्राचीन मतलब पुराना नगर। पटना आपको पता है ना, बहुत पुराना है पटना, कुसुमपुर के नाम से भी इसे जाना जाता था। तो गंगानगर वाले बिल्कुल क्या आप लोग लगा रहे हो? तक बयालीस का क्या हो जाएगा? सी। चलिए बहुत अच्छे हैं, तो Patna is the right answer. चलिए अगला प्रश्न देखिएगा, भारत में गेहूं उत्पादन में अग्रणी राज्य कौन है आपका? पूछ रहा है कि बताइए भारत में गेहूं उत्पादन में आपका अग्रणी राज्य जो है वो कौन है? प्रश्न आपका ये है, मध्य प्रदेश, पंजाब, हरियाणा या उत्तर प्रदेश? बताइएगा। देखिए प्रश्न अग्रणी राज्य पूछ रहा है, भारत में गेहूं उत्पादन में अग्रणी राज्य। सर एक बार आप सेटअप दिखाइए प्लीज, कैसा सेटअप दिखाऊं? कुछ सेटअप नहीं है, प्रश्न प्रश्नों को करते जाइए आप। तैतालीस का आपने, हाँ चलिए प्रश्न करते हैं जी, बहुत हो गया बात। देखिए प्रश्न हमारा था तैंतालीस नंबर क्या कि भारत में गेहूं उत्पादन में, तो ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश, रागिनी ओझा ने किया, बहुत अच्छा। अब देखिए चौवालीस नंबर प्रश्न देखिएगा, आयुष राजपूत जी, अंकित सिंह, सभी लोग करेंगे। देखिए प्रश्न है अंकलेश्वर क्षेत्र है असम में, गुजरात में, राजस्थान में या बिहार में? बताइएगा अंकलेश्वर क्षेत्र कहाँ में है? सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी गुजरात में। अगला प्रश्न है निम्न में से कौन सा चतुर्थ क्रियाकलाप है? तो बताइएगा 45 का आपका सही आंसर क्या होगा? चतुर्थ क्रियाकलाप विनिर्माण, पुस्तकों का मुद्रण, तो विनिर्माण तो आपका सेकेंडरी में हो गया, पुस्तकों का मुद्रण ये भी आपका हो गया, मुद्रण हो रहा है तो नहीं जाएगा चतुर्थक में, क्योंकि आपको पता है चतुर्थक में वही जाते हैं जो थोड़ा सा हाई फाई होते हैं, सभी को बताया गया है। तो देखिए विश्वविद्यालय अध्यापन जो है वही आपका सही जवाब हो जाएगा, लैपटॉप से सामने पढ़ाऊंगा, सही आंसर आपका विश्वविद्यालय अध्यापन हो जाएंगे। अगला प्रश्न देखिए, प्रतिकर्ष और अपकर्ष कारक के लिए उत्तरदायी कारक कौन कौन से हैं? प्रवास के लिए, भूनिम्नीकरण के लिए, वायु प्रदूषण के लिए या गंदी बस्तियों के लिए? प्रतिकर्ष और अपकर्ष कारक किसके किसके लिए उत्तरदायी है? तो सही जवाब आपका हो जाएगा, देखिए प्रतिकर्ष और अपकर्ष कारक प्रवास के लिए आपका उत्तरदायी है। प्रतिकर्ष कारक अपकर्ष कारक याद है सभी को ना?
प्रतिकर्ष कारक और अपकर्ष कारक दोस्तों सब लोग याद रखिएगा। प्रतिकर्ष कारक किसे कहते हैं, अपकर्ष कारक किसे कहते हैं, इसकी एग्जाम्पल्स को भी याद रखिएगा। बिल्कुल बहुत अच्छा, बहुत फायदा करेगा आपके एग्जामिनेशन के लिए, ऑप्शन ही हो जाएंगे। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं सैंतालीस नंबर। आपको ऐसा लग रहा है जी, किनको किनको लग रहा है कि प्रश्न हमको नहीं याद है, सबको लग रहा हो कि ये सारा प्रश्न आकाश सर तो ऑलरेडी कराए हुए हैं, बिल्कुल कराए हुए हैं भैया। वर्ष 2010-11 में निम्नांकित में से कौन भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदारी था? तो पढ़ाया गया ऑलरेडी, मैंने पिछले बार ही बतलाया, संयुक्त राज्य अमेरिका। तो 10 और 11 में सबसे ज़्यादा भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदारी कौन था आपका? तो आपका संयुक्त राज्य अमेरिका, याद रखिएगा। कहीं कहीं चीन भी देता है, चीन भी था आपका व्यापारिक भागीदारी, तो चीन वाले भी सही लगा रहे हैं, चीन भी आपका था, लेकिन सबसे ज़्यादा पूछ रहा है तो अमेरिका लगाइएगा, उस समय अमेरिका से बड़ा अच्छा संबंध भी बना था। अगला प्रश्न देखेंगे, निम्न में से किस वर्ष पहला रेडियो कार्यक्रम आरंभ हुआ? तो पहला रेडियो कार्यक्रम कब प्रारंभ हुआ था? सही जवाब आपका हो जाएगा, याद रखना है आपको, ऑप्शन बी 1923 ईस्वी में। सबसे पहला रेडियो कार्यक्रम कब प्रारंभ हुआ जी? 1923 ईस्वी में। देखिए 50 प्रश्न कर लिए हम लोग हंसते खेलते हुए, लग ही नहीं रहा है कि भारी प्रश्न है, एक भी नहीं लग रहा है। अगला देखिए, निम्न में से कौन चीनी का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है? तो अकॉर्डिंग टू हम लोग एनसीईआरटी ही चलेंगे ना, तो ऑप्शन ए आपके महाराष्ट्र हो जाएंगे। देखिए ध्यान रखिए, गूगल पे नहीं जाइए, एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग चलना है, महाराष्ट्र आपके सही जवाब हो जाएंगे। प्रश्न पूछा है कि चीनी का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक राज्य, तो महाराष्ट्र आपके। निम्न में से किस स्थान पर प्रथम परमाणु ऊर्जा स्टेशन स्थापित किया गया था? सबसे पहला जो परमाणु ऊर्जा स्टेशन था तारापुर में। अभी आपने पढ़ा है ना तारापुर के बारे में, तो तारापुर आपके सही जवाब हो जाएंगे। देखिए कोई बच्चा उत्तर प्रदेश लगा रहा है, देखिए प्रश्न क्या पूछा था, प्रश्न चीनी के बारे में पूछा था, दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक, तो दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक पूछे तो महाराष्ट्र, पहला में आपका उत्तर प्रदेश होगा। अगला देखिए, शुष्क कृषि में निम्नलिखित में से कौन सी फसल नहीं बोई जाती है? तो देखिए शुष्क कृषि में सबसे ज़्यादा दलहन वाले जितने भी पौधे होते हैं वो शुष्क कृषि वाले पौधे होते हैं। दलहनी पौधे जितने भी होते हैं वो सब आपके शुष्क कृषि में आते हैं, ठीक है। जैसे हम लोग के यहाँ मसूर, मसूर होता है, मूंग होता है या खेसारी होता है, तो आपको पता होगा उसमें ज़्यादातर पानी की आवश्यकता नहीं पड़ती है, वो सब शुष्क कृषि वाले होते हैं। इसीलिए उसको बरसात के दिनों में नहीं रोपा जाता है, बोया जाता है, बल्कि उसको कब बोया जाता है, उसको शीत ऋतु में बोया जाता है, क्योंकि शीत ऋतु में वर्षा बहुत कम होती है। तो शुष्क कृषि में निम्नलिखित में से कौन सी फसल नहीं है? तो देखिए रागी आपका दलहनी है, ज्वार आपका दलहनी है, मूंगफली भी आपका दलहनी है, यानी कि गन्ना आपके सही जवाब हो जाएंगे। तो याद रखिएगा कुछ भी ऑप्शन रहे ध्यान रखना है आपको कि सर ने बताया था कि शुष्क में आपका दलहनी जो पौधा होता है वो शुष्क कृषि में आता है, तो प्रश्न पूछा है कि शुष्क कृषि नहीं है, तो सही आंसर आपका वो हो जाएगा। बोकारो इस्पात केंद्र किस राज्य में स्थित है? प्रश्न देखिए बावन नंबर प्रश्न पूछ रहा है कि बोकारो, रागनी अब की बार नब्बे पार, हाँ बिल्कुल, बोकारो इस्पात केंद्र किस राज्य में स्थित है? मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड या उड़ीसा?
याद रखिएगा सही आंसर बोकारो का संबंध आपका छत्तीसगढ़ से नहीं जी, झारखंड से हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन सी आपके सही जवाब हो जाएंगे। अगला देखिए, भारत में विश्व की कुल जनसंख्या के कितने प्रतिशत लोग बसते हैं? तो याद रखिएगा विश्व के कुल जनसंख्या के टोटल अब तो संख्या बढ़ चुका है, लेकिन भारत की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पर 18% यानी कि 17.5 अप्रोक्स में चले तो ऑप्शन बी हो जाएगा सही आंसर, ठीक है। जो एनसीईआरटी में उसी के अकॉर्डिंग चलने चलना है हम लोग को, आगे कुछ नहीं, अपना दिमाग कुछ नहीं लगाना है, क्योंकि ज़्यादा दिमाग लगाने से पता है ना जो ज़्यादा तेज बनता है वो तीन जगह अपना नुकसान करता है, सबको पता है। अगला प्रश्न देखिएगा, प्रश्न कहता है मित्र कि झरिया कोयला क्षेत्र किस राज्य में स्थित है? उड़ीसा में, आंध्र प्रदेश में, बिहार में या झारखंड में? झरिया झारखंड में, याद रखना है आपको, सही आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। झरिया कहाँ में है? झारखंड में है। अमरेंद्र कुमार शर्मा जी, सभी लोग पढ़ते जाइए। सोलह परसेंट है ना सर, मैंने जो बताया आप याद रखिए ना सर, एनसीईआरटी से हम लोग चल रहे हैं सर, गूगल वगैरह के चक्कर में मत जाइए। सत्रह पॉइंट पाँच प्रतिशत आप ध्यान में रखिए, एग्जाम में आएगा उसको लगाइएगा, क्योंकि ऑप्शन बिल्कुल चेंज नहीं रहेंगे, जो यहाँ पे है ऑप्शन वही है ऑप्शन आपके एग्जाम में भी देखने के लिए मिलेगा। इतना श्योर कैसे हैं आप, एग्जाम देकर आइए तब पता चलेगा कि हम इतना श्योर कैसे थे, है ना। अगला प्रश्न देखिए, तेलंगाना राज्य की राजधानी है, कहाँ है? चलिए प्रश्न देखिए सभी लोग, तेलंगाना राज्य की राजधानी आपसे पूछा जा रहा है कि कहाँ है। ये अभी आपका नया नया राज्य बना था तो इसीलिए हाईलाइटेड सा प्रश्न है, तो बार बार इससे प्रश्न आ ही जा रहे हैं। और फटाफट से आप लोग चैट सेक्शन में आंसर लिखिए, क्योंकि आंसर आप लोगों का बहुत कम देखने के लिए मिल रहा है। आंसर फटाफट से करते चलेंगे आप लोग। तो तेलंगाना राज्य की राजधानी आपका विजयवाड़ा, हैदराबाद, विशाखापत्तनम, कोई नहीं, हैदराबाद आपके सही जवाब हो जाएंगे, ध्यान रखना है भाई। अगला प्रश्न देखिएगा, 2011 की जनगणना के अनुसार किस राज्य का जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक है? सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व आपसे पूछा है, वो भी किसकी? 2011 की जनगणना के अनुसार। तो कर्नाटक, उत्तर प्रदेश, बिहार या केरल? तो बिहार की जो जनसंख्या घनत्व है वो सबसे ज़्यादा है 2011 की जनगणना के अनुसार हम लोग अगर बात करें तो ऑप्शन सी आपके सही जवाब हो जाएंगे। अगला देखिएगा, जमशेदपुर किस प्रकार का नगर है? तो जमशेदपुर आपका एक औद्योगिक नगर है, तो संतावन का आपका हो जाएगा, बहुत अच्छे ऑप्शन है आपके औद्योगिक नगर हो जाएंगे। अगला प्रश्न देखिएगा अंठावन नंबर, सुंदरवन किस राज्य में स्थित है? तो सुंदरवन का संबंध किस राज्य से है? ममता कुमारी जी बताइएगा, आंसू कुमारी, कुंवर सिंह, आप लोग आंसर फटाफट से करते चलिए। बहुत अच्छे, अनुरोध ने ये बताया है, खुशी शर्मा ने भी ये बताया है, चंदन कुमार ने भी ये बताया, तो बहुत अच्छा जी। सुंदरवन किस राज्य में स्थित है? तो नहीं, अंठावन का सुंदरवन की अगर हम लोग बात करें तो आपका पश्चिम बंगाल में है। आप लोगों ने उसका इसका ऑप्शन नहीं होता है औद्योगिक, सही है। अब उनसठ नंबर प्रश्न देखिएगा, हरित क्रांति संबंधित है। तो हरित क्रांति खाने वाला यानी कि आपको पता है गेहूं के लिए हुआ था ज़्यादातर, जितने भी हमारे यहाँ खाद्यान्न का प्रॉब्लम था उसके लिए आपके हरित क्रांति किए गए थे। तो ऑप्शन ए आपका खाद्यान्न उत्पादन से हो जाएगा। दूध के उत्पादन से आपका श्वेत क्रांति है, दाल के उत्पादन से आपका नहीं, तो याद रखिएगा खाद्यान्न उत्पादन आपके सही जवाब हो जाएंगे, बिल्कुल सटीक आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिएगा आप, प्रश्न संख्या 60 नंबर, कौन राज्य चीन की सीमा पर स्थित है? चीन की सीमा पर कौन राज्य स्थित है? असम, गुजरात, नागालैंड या अरुणाचल प्रदेश? याद रखिएगा अरुणाचल प्रदेश जो होता है, अरुणाचल प्रदेश से मैकमोहन रेखा गुजरती है और प्रश्न पूछा है कि कौन राज्य चीन की सीमा पर स्थित है, तो अरुणाचल प्रदेश आपके सही जवाब ऑप्शन डी हो जाएंगे। अगला प्रश्न देखिए, केंद्र सरकार द्वारा चलाई गई हरियाली प्रोजेक्ट किससे संबंधित थी? तो केंद्र सरकार द्वारा जो हरियाली प्रोजेक्ट चलाई गई थी वायु संरक्षण और जल संरक्षण दोनों हो जाएगा, तो याद रखिएगा ऑप्शन सी दोनों हो जाएंगे, वायु संरक्षण और जल संरक्षण। अगला प्रश्न देखिएगा, अम्लीय वर्षा का कारण कौन है? तो अम्लीय वर्षा का कारण आपका भूमि प्रदूषण, वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण या ध्वनि प्रदूषण। दोस्तों सही जवाब आपके हो जाएंगे मित्रों, याद रखिएगा अम्लीय वर्षा का कारण आपका वायु प्रदूषण होता है, ठीक है। नहीं पूछा है कि वो अम्लीय वर्षा का कारण क्या है, तो वायु प्रदूषण, वायु प्रदूषण के कारण ही आपके अम्लीय वर्षा होते हैं। तो याद रखिएगा 62 का ऑप्शन आपके बी हो जाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग प्रश्नों को, समझ में आ रहा है सभी को? नहीं, इससे इससे बाहर नहीं आएगा, नहीं आएगा, लेकिन हाँ एक प्रॉमिस, एक शर्त है कि आपको सारे क्वेश्चन देखने होंगे। इससे बाहर आएगा कैसे? इससे बाहर आएगा मुझे गाली सुनना है बच्चों से, इतने बच्चे यहाँ पे जुड़े हुए हैं, इनसे गाली थोड़ी सुनना है कि मैं इन लोगों को फालतू फालतू पढ़ाऊँ। जीवन की बात होती है, जीवन की बात होती है। जब तक आपको प्रश्न जब मैं पढ़ा रहा हूँ तो आप आसानी से पढ़िए, ज़्यादा समय नहीं। मैं रिवीजन करने का आपको 2 दिन का मौका दिया था, 2 दिन तक, 2-3 दिन तक लगातार मेरी एक भी क्लासेस नहीं आई थी। मैंने आपको समय दिया कि आप उतने दिनों में रिवीजन कर लीजिए, अपना जितना आपने पढ़ा है उतने चीज़ों का बैकअप कर लीजिए। अब आपने किया तो सही या नहीं तो आप क्लासेस देखिए, अब मेरी क्लासेस आपको देखनी ही पड़ेगी, ये एकदम पूरा का पूरा है, देखना पड़ेगा तो पड़ेगा। अगला देखिए, अम्लीय वर्षा का कारण सर, सर, सर सरकारी मॉडल पेपर से मेरा क्वेश्चन, सारा क्वेश्चन है, नहीं सरकारी मॉडल पेपर वाला इससे क्वेश्चन लिया है। अब आप समझिए, ये मैंने पिछले, ये मेरा बहुत पहले का सेट वाला प्रश्न है, ठीक है, अब आप समझ लीजिए। अगला देखिए प्रश्न, अम्लीय वर्षा का कारण तो हो गया। एन्नौर पतन किस राज्य में स्थित है जी? तो एन्नौर पतन आपके सही जवाब ऑप्शन ए हो जाएंगे, तमिलनाडु में है। देखिए पतन वाला प्रश्न भूलिएगा नहीं, पूछेगा। अगला देखिए, निम्न में से कौन पेय फसल है जिसको हम लोग पीते हैं? तो चाय को पीते हैं, कॉफी को पीते हैं, दोनों हो जाएंगे आपके, ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला देखिएगा, भारत में पूर्ण जनगणना पहली बार कब हुई थी? तो भारत में अगर जनगणना की हम लोग बात करें, पूर्ण जनगणना पूछा है तो अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में। ये नहीं पूछा है कि जनगणना की शुरुआत कब हुई, पूछ रहा है कि पूर्ण जनगणना यानी कंप्लीट जन, जनगणना जो हुआ था ये आपका पहली बार कब हुआ था? तो अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में। क्वेश्चन देख कर ही लग रहा है कि क्वेश्चन इससे बाहर नहीं आएगा। बिल्कुल ममता जी, इतना कॉन्फिडेंस दिखाने के लिए बहुत बहुत आपका धन्यवाद, आपने इतना मेरे ऊपर विश्वास किया, ये कोई कम थोड़ी है, आम बात थोड़ी है जी, इतना आपने विश्वास किया, ये आम बात नहीं है। अगला देखिएगा प्रश्न, प्रश्न संख्या छियासठ नंबर देखिए, प्रश्न क्या कहता है कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का जनसंख्या घनत्व कितना था? देखिए छियासठ नंबर प्रश्न 2000, इसका ये मैंने इस तरह से बनाया है ताकि आप लोग इसका प्रिंट आउट करा सकें, लेकिन अब नहीं दूंगा प्रिंट आउट कराने के लिए, क्योंकि ऑलरेडी मैंने सारे प्रश्न करा दिए थे और याद हो गया था बच्चों को, तो मैं सोचा कि क्यों पैसा खर्च कराऊं इनका, इसलिए मैंने आपको ये नहीं दिया। ऑलरेडी पॉलिटिकल का मैं टेलीग्राम पे डाल दिया हूँ, टेलीग्राम पे पॉलिटिकल का 400 प्लस क्वेश्चन ऑलरेडी आपके ऑब्जेक्टिव के डाले जा चुके हैं, तो ध्यान दीजिएगा। क्या लिखा गया है, हाँ ठीक है। अगला देखिए यहाँ पर 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का जनसंख्या घनत्व कितना था? तो याद रखिएगा छियासठ का आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, तीन सौ बेरासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। ठीक है दोस्तों, अगला प्रश्न देखिए कि देखिए मैं आज ये क्यों करा रहा हूँ, ये रिवीजन कराने का आज मेरा मुख्य मकसद ये था। देखिए आज कराने का मेरा मुख्य मकसद यही है, अगर मैं आज इसका रिवीजन करा देता हूँ तो कल शाम को मैं पूरा का पूरा क्वेश्चन बैंक अपना पढ़ा दूंगा Geography का। ठीक है, तो पूरा का पूरा मेरा क्वेश्चन बैंक हो जाएगा कल Geography का, और कल ही मेरा एक मतलब दो या तीन घंटे का वीडियो आएगा सब्जेक्टिव वाला गेस का, तो कल मेरा Geography पूरा फाइनल हो जाएगा। परसों केवल थोड़ा सा मैं आपको जिस दिन आप एग्जामिनेशन देने जाइएगा उस दिन थोड़ा सा सुबह में रिवीजन कराऊंगा ऑब्जेक्टिव का, बस आपको एग्जाम देने के लिए छोड़ दूंगा, तो इसलिए टेंशन मत लीजिए। देखिए अगला प्रश्न सड़सठ नंबर, किस राज्य में साक्षरता दर अधिक है? केरल, बिहार, गोवा या कोई नहीं? बताइएगा सबसे ज़्यादा साक्षरता दर तो गोवा, सॉरी केरल आपके सही जवाब ऑप्शन ए हो जाएंगे। अगला देखिएगा, भारत में नगरीय आबादी 2011 की जनगणना के अनुसार कितनी है? तो याद रखिएगा 2011 के अनुसार अगर हम लोग नगरीय आबादी की बात करें तो इकतीस प्रतिशत, और वही अभी लेटेस्ट है आपको तो वही याद भी रखना है, ऐसा नहीं कि अपने मन से गूगल पे देखिएगा, गूगल नहीं करना है, जो प्रश्न आपसे जितना बताया जा रहा है उतना ध्यान रखिए, नहीं तो चल जाइएगा गलत हो जाएगा। संभववाद अवधारणा में किस घटक को महत्वपूर्ण माना गया है? 69 नंबर प्रश्न आपका है, बिल्कुल दोनों मान लगा दीजिएगा, प्राकृतिक घटक और मानवीय घटक। ऐसे देखिए संभववाद में आपको मानवीय घटक को, लेकिन ये दोनों जो होता है आपके नौ निश्चयवाद में आते हैं, लेकिन संभववाद अवधारणा में महत्वपूर्ण अगर माना गया तो मानवीय घटक को, लेकिन दोनों दे रहा है दोनों लगाइए। अगला प्रश्न देखिएगा, प्रश्न संख्या सत्तर, रांची किस राज्य की राजधानी है? तो रांची जो आपका है वो झारखंड की राजधानी रांची है आपका। अगला प्रश्न देखिए, वाल्मीकि नगर टाइगर रिजर्व कहाँ में स्थित है? आपके बिहार में है वाल्मीकि नगर टाइगर रिजर्व, आपको पता है, पढ़ाया गया है ऑलरेडी भैया, तो इकहत्तर आपका ऑप्शन ही हो जाएगा। किसी कोई एक मेरे मुझे कमेंट करके बोला कि आप एक दिन पढ़ाइएगा सर, लास्ट दिन पढ़ाइएगा, उससे हो जाएगा क्या, पूरा का पूरा हम लोग पढ़ लेंगे? मैं बोला कि देखो भाई, ज़्यादा वीडियो डालने से नहीं होता है, ऑलरेडी यूट्यूब पे हमारे चैनल पे 400 प्लस वीडियो अपलोडेड हैं, मतलब 480 470 उतना एग्जामिनेशन के लिए इनफ है। लेकिन हाँ, बच्चों में एक लगा हुआ रहता है कि नहीं सर नया पढ़ाएंगे कुछ होगा, तो रिवीजन करा रहा हूँ ना, सारे प्रश्न आपने ऑलरेडी पहले से पढ़ रखा है ना। अब आपको रिवीजन करते समय ऐसा महसूस हो रहा होगा कि हाँ सारा प्रश्न मेरा याद है, पहले से मैंने सारे प्रश्नों को कर लिया है, बस, तो इससे बाहर क्या आने वाला। देखिए वाल्मीकि नगर टाइगर रिजर्व कहाँ स्थित है? बिहार आपके हो जाएंगे। अगला देखिए बहत्तर नंबर है आपका, कि किस नगर को दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है। देखिए प्रश्न अभी ऊपर में सबसे पूछा पूछा था, सबसे पहले मैं आपसे पूछा था कुछ, अब यहाँ पर पूछा है कि किस किस नगर को दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है, तो वही कोयम्बटूर आपका सबसे पहले नंबर में प्रश्न था। अगला देखिएगा, बोकारो इस्पात केंद्र कैसा है, निजी क्षेत्र में, सार्वजनिक में, मिश्रित में या कोई नहीं। तो याद रखिएगा बोकारो इस्पात केंद्र आपका सार्वजनिक क्षेत्र में है। अगला देखिए, हॉर्टिकल्चर किससे संबंधित होती है, फूल से, दाल से, अन्न से, फूल एवं सब्जी से। याद रखना है दोस्तों ऑप्शन डी हो जाएगा फूल एवं सब्जी से आपका, फूल एवं सब्जी से आपका हॉर्टिकल्चर संबंधित है, तो ऑप्शन डी आपके हो जाएंगे। अगला प्रश्न देखिएगा, रागिनी ओझा जी, कन्हाई कुमार जी, अंकितेश, ममता कुमारी, मीर शहनवाज, परमानंद पांडे, एग्जाम देकर आइएगा तो जरूर बताइएगा कि कैसा एग्जाम गया है आपका, बताना बहुत ज़रूरी है। और क्वेश्चन पेपर भी हमको भेजना है, मेरा व्हाट्सएप नंबर आपके पास है ही है। अगला प्रश्न देखिएगा पचहत्तर नंबर, उत्तर भारत में सिंचाई का मुख्य स्रोत क्या है, तालाब, नहर, नलकूप या कोई नहीं। तो बताइए हम लोग तालाब से ज़्यादा कहाँ सिंचाई होता है, उत्तर भारत में हम ही लोग नहाते हैं, उत्तरी भारत में हम ही लोग तो हैं, तो उत्तरी भारत में तालाब से हम लोग यहाँ सिंचाई होता है नहीं, नलकूप से नहीं, सबसे ज़्यादा तो नहरें हैं हम लोग के पास, तो ऑप्शन भी आपके नहर हो जाएंगे। कुछ प्रश्नों को रियल, कुछ प्रश्नों को महसूस भी कीजिए, महसूस भी कीजिए। अगला देखिए छिहत्तर नंबर, निम्नलिखित में कौन बागानी फसल नहीं है, रबर, चाय, कॉफी या मक्का। देखिए बागानी फसल यानी कि जिसको बागान में लगाया जाता है, तो बताइएगा रबर को तो बागानी फसल है, चाय भी आपका बागानी फसल है, रोपण कृषि जितने भी होते हैं सब आपके बागानी फसल होते हैं, जितने भी रोपण कृषि होते हैं दोस्त वो सब आपके बागानी फसल होते हैं, तो याद रखिएगा। और एक लॉन्ग क्वेश्चन में याद रखिए, अभी मैं आपको बतला दे रहा हूँ, जो अभी तक लाइव क्लास करें तो उनको थोड़ा सा फायदा होना चाहिए। एक और जनांकिकीय संक्रमण के सिद्धांत को याद करके जाइएगा। कितने लोगों को याद है अभी तक बताइएगा। जनांकिकीय संक्रमण का जो अवस्था था, प्रथम अवस्था, द्वितीय अवस्था, तीसरी अवस्था, तीनों अवस्थाओं के बारे में अभी तक किनको याद है? मैंने ऑलरेडी पढ़ाया भी है आपको जनांकिकीय संक्रमण का सिद्धांत, जनांकिकीय चक्र के बारे में पढ़ाया मैंने आपको। तीन अवस्था होता है, पहली अवस्था, द्वितीय अवस्था, तीसरी अवस्था, याद कर लीजिएगा। सब्जेक्टिव आपके फाइव मार्क्स में ये प्रश्न आएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, देखिए प्रश्न है आपका कि निम्न में से कौन परंपरागत ऊर्जा का स्रोत है। देखिए अब गैर परंपरागत नहीं पूछ रहा है, यहाँ पर पूछ रहा है आपसे कि परंपरागत ऊर्जा का स्रोत है, ठीक है। परंपरागत को आप अपने टर्म्स में अपने दिमाग से ऐसे भी आप याद कर सकते हैं कि परंपरागत ऊर्जा पूछ रहा है तो कोयला, प्राकृतिक गैस जो खत्म हो जाए, तो आपका ऑप्शन डी हो जाएगा उपरोक्त सभी। अगला देखिए, धारावी मलिन बस्ती किस नगर में की में स्थित है? तो धारावी मलिन बस्ती कहाँ में है? मुंबई में है। कितने लोगों को याद था जी जनांकिकीय संक्रमण? चलिए बहुत अच्छे, याद है सर, याद है सर, याद है सर, हाँ याद रखिएगा।
देखिए अगला प्रश्न देखिए, धारावी मलिन बस्ती किस नगर में स्थित है? तो 78 का आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, याद रखिएगा मुंबई में। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन एक जन स्थानांतरण का अपकर्ष कारक नहीं है? प्रश्न पूछ दिया ना, ऐसे ही आपके पूछेगा सब्जेक्टिव में कि प्रवास के अपकर्ष कारक से आप क्या समझते हैं, प्रवास के प्रतिकर्ष कारक से आप क्या समझते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, प्रश्न अभी आपसे पूछ रहा है कि निम्नलिखित में कौन एक जन स्थानांतरण का अपकर्ष कारक नहीं है। अपकर्ष मतलब जो आपको अपनी ओर खींचे, तो कौन सा वो कारण है जो आपको अपनी ओर नहीं खींच रहा है? तो रहन सहन की जहाँ खराब दशा रहेगा वहाँ पे आप जाना चाहेंगे? नहीं जाना चाहेंगे, इसलिए आपका ऑप्शन ए सही जवाब हो जाएगा। जो आपको अपनी ओर खींच रहा है कौन कौन है? रहन सहन की अच्छी दशाएं आपको आकर्षित कर लेता है, तो ये अपकर्ष कारक है। दो तरह के कारक होते हैं प्रवास के, प्रतिकर्ष और अपकर्ष कारक। याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं। अब भूलिएगा तो मुझे क्या, आपके नंबर कम आएंगे, भगवान न करे कि ऐसा हो, इसलिए आप लोगों को याद रखना होगा। देखिए 80 नंबर, निम्नलिखित में किस देश का लिंग अनुपात विश्व में सर्वाधिक है? सब आज हिंदी में लगा हुआ होगा, जबकि हिंदी सबका ऑलरेडी कंप्लीट हो गया होगा, लेकिन फिर भी हिंदी में सब लगल होगा। लेकिन इतना ध्यान रखिए, ज़्यादा नहीं लगना है, जो प्रश्न हो गया उसको नहीं। क्वेश्चन 2022 में आया था, बिल्कुल आया था। अगला देखिए, निम्नलिखित में किस देश का लिंग अनुपात विश्व में सर्वाधिक है? संयुक्त अरब अमीरात, फ्रांस, जापान या लैटविया। तो देखिए लिंग अनुपात की अगर बात कर लें तो सबसे ज़्यादा जो लिंग अनुपात है दोस्तों वो बहुत अच्छा ऑप्शन डी हो जाएंगे लैटविया का। लैटविया का लिंग अनुपात विश्व में सर्वाधिक है। अगला देखिए कि निम्नलिखित विद्वानों में से किसने मानव विकास सूचकांक निर्मित किया? तो मानव विकास, हाँ याद रखिएगा, मानव विकास और वृद्धि में क्या अंतर है, विकास और वृद्धि में क्या अंतर है, इंपॉर्टेंट रहेगा। ऐसे भी पूछ सकता है दो नंबर में कि विकास से आप क्या समझते हैं या वृद्धि से आप क्या समझते हैं। कुटीर उद्योग और लघु उद्योग में अंतर पूछ सकता है आपके एग्जामिनेशन में, याद रखिएगा। कुटीर उद्योग और लघु उद्योग में अंतर आपसे पूछ सकता है। प्रवास के प्रति कर्ज कारक और अपकर्ष कारक में अंतर पूछ सकता है। जन्म दर और मृत्यु दर में अंतर पूछ सकता है। जन्म दर से आप क्या समझते हैं, मृत्यु दर से आप क्या समझते हैं, तो ये सब ध्यान में रखिएगा। प्राथमिक क्रियाकलाप, द्वितीय क्रियाकलाप, तृतीय क्रियाकलाप दम ध्यान में रखिएगा, इसको भूलना नहीं है। तो सही आंसर आपके डॉक्टर महबूब उल हक हो जाएंगे। मानव विकास सूचकांक किसने दिया? डॉक्टर महबूब उल हक ने। अगला प्रश्न देखिए, 82 नंबर प्रश्न देखिएगा। अब मेरा गला कुछ ठीक हुआ है, कल रात में बहुत ज़्यादा दिक्कत था, नहीं पढ़ा पा रहा था, लेकिन अब कुछ ठीक हुआ है, लेकिन फिर भी उतना कंफर्टेबल नहीं हूँ। मौसम बहुत ख़राब कर रहा है ना, कभी ठंड कभी गर्मी, इसी इसी के कारण। सर 2022 में एग्जाम दी हूँ, फिर भी रिवीजन करने आती हूँ आपके क्लास में। चंदन कुमार, कितना नंबर आया था बताइएगा। देखिए 82 नंबर है, निम्न में कौन रोपण फसल नहीं है? गेहूं, कोको, मक्का या राई। तो याद रखिएगा रोपण फसल की अगर हम लोग बात करें तो रोपण फसल वैसी फसल जो कि बागानी फसल के रूप में मैंने आपको बतलाया था, तो गेहूं आपका रोपण फसल में नहीं आता है, रोपण फसल नहीं है। तो निम्नलिखित में कौन रोपण फसल नहीं है? प्रश्न देखिए थोड़ा सा जी, ऑप्शन को भी देखिए, प्रश्न और ऑप्शन दो, दोनों देखिए।
इसमें से तो कोई हमको सर बी नहीं है होगा ना, बी हाँ प्रश्न यहाँ पर होना चाहिए कि निम्नलिखित में कौन रोपण फसल है, ये प्रश्न होना चाहिए अकॉर्डिंग टू ऑप्शन, क्योंकि देखिए गेहूं भी आपका रोपण फसल नहीं है, मक्का भी रोपण फसल नहीं है और राई भी आपका रोपण फसल नहीं है। तो इसलिए प्रश्न में थोड़ा सा चेंज कीजिए और प्रश्न कर लीजिए कि निम्नलिखित में कौन रोपण फसल है, तब जाकर आपका कोको सही होगा। क्लियर? तो याद रखिएगा, अगर पूछ ले कि निम्नलिखित में कौन रोपण फसल है तब जाकर आपका कोको सही होगा, अगर नहीं पूछ रहा है तो ये तो तीनों तो नहीं है, तो इसलिए आपका यहाँ पे यही, तो इसको ध्यान रखिएगा। अगला देखिए तिरासी नंबर प्रश्न आपका है, निम्न में कौन प्रदेश विस्तृत वाणिज्य अनाज कृषि के लिए उपयुक्त नहीं है। देखिए प्रदेश विस्तृत वाणिज्य अनाज कृषि, देखिए वाणिज्य अनाज कृषि को भी दो भागों में बांटा गया था। अब प्रश्न पूछ रहा है कि, और चंदन कुमार सर तीन सौ अड़तालीस नंबर आया था, बहुत अच्छे, वेरी गुड। बताइए जी चंदन कुमार, आप तो मेरे पुराने विद्यार्थी हैं, तो आप इन लोगों को थोड़ा सा संतावना दीजिए, क्वेश्चन मैच करता है या नहीं। आपने मेरा क्लास किया होगा, भले ही आपके 348 नंबर आए जो कि बहुत अच्छा नंबर है, तो मेरा क्वेश्चन आपने प-, आप पढ़ के गए होंगे एग्जाम के एक या दो दिन पहले, लड़ा था या नहीं? चंदन कुमार आप बताइएगा। अगला देखिए, निम्न में कौन प्रदेश विस्तृत वाणिज्य अनाज कृषि के लिए उपयुक्त नहीं है? सही आंसर आपके हो जाएंगे, याद रखना है जी, बहुत अच्छे। तो ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा अमेजन बेसिन, ठीक है, याद रखना है। अगला प्रश्न देखिएगा, प्रश्न संख्या चौरासी नंबर, निम्नलिखित में कौन कृषि आधारित उत्पाद नहीं है? कृषि आधारित जो कि कृषि पे आधारित है, तो चीनी देखिए, नमक, चाय, कॉफी या चाय, तो कौन कृषि पे आधारित नहीं है? तो ध्यान से सिंपल सा है, नमक जो है वो कृषि पे आधारित नहीं है, तो चौरासी का आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, नमक इज द राइट आंसर. अगला देखिएगा, अगला प्रश्न देखिएगा, देखिए चंदन कुमार ने लिखा जी सर बिल्कुल मैच करता है, याहू कोई मुझे जंगली कहे आहू, कोई कोई टेंशन नहीं है, कोई कितना भी कहे कि वीडियो कम डालते हैं, क्या करते हैं, बच्चे भले ही कम आए। सर आपका चैनल पे पढ़ने के लिए जमशेद भाई बोले, उनका तीन सौ अठासी, तीन सौ अठासी नंबर आया है, बिल्कुल, क्योंकि उनको पता है कि आकाश सर जो है वो न तो वायरल क्वेश्चन करते हैं ना ही कुछ करते हैं, बस रिवीजन करते हैं, छोटा सा थंबनेल डालते हैं। वही बच्चा इनके चैनल पे पढ़ता है जो शुरू से इनसे जुड़ा हुआ है। लास्ट टाइम में मेरे से कोई नहीं जुड़ता है, क्योंकि मैं बताता हूँ, क्योंकि वैसा थंबनेल ही नहीं रहता, इस तरह का थंबनेल ही नहीं रहता कि आ जाओ वायरल क्वेश्चन वगैरह है, क्योंकि लास्ट टाइम में लोग वायरल क्वेश्चन देखते हैं और मैं वायरल क्वेश्चन का थंबनेल डालता ही नहीं। मैं चाहता हूं कि जो नहीं पढ़ा है वो ना पढ़े, जो सच में पढ़ा है वो बिना वायरल क्वेश्चन का ही देखे वीडियो। तो अभी तक देखे होंगे आप, एक भी वायरल क्वेश्चन का मेरे ऊपर थंबनेल नहीं आया होगा। बाकी आप भर भर के देखिए, जितने भी चैनल्स देखिएगा सब पे वायरल क्वेश्चन आ ही गया होगा। चलिए अगला देखिएगा, निम्न में कौन क्रियाकलापों में किसमें उच्च स्तरीय अन्वेषण सम्मिलित किए जाते हैं? तो उच्च स्तरीय अन्वेषण आपका सही जवाब आपका क्या हो जाएगा जी, याद रखिएगा। तो उच्च स्तरीय अन्वेषण आपके पंचम क्रियाकलाप में, जब ऑप्शन दे रहा है तो याद रखिएगा। अगला देखिए प्रश्न छियासी नंबर, बृहद ट्रंक मार्ग संबंधित है, तो याद रखिएगा छियासी नंबर प्रश्न का क्या हो जाएगा जवाब।
छियासी नंबर का जवाब क्या हो जाएगा? थोड़ा स्लो बोलना पड़ रहा है, बगल अगल में भी लोग रहते हैं तो उन लोगों को थोड़ा डिस्टर्ब होता है, नहीं तो घर पे रहते थे तो पूरा चिल्ला चिल्ला के बोलते थे और बच्चे को पढ़ने में मज़ा भी आता था। बट कोई ना, मैनेज कीजिएगा, सब सेटअप हो जाएगा इस बार। बृहद ट्रंक मार्ग संबंधित है, किससे संबंधित है? तो 86 का आपका ऑप्शन भी हो जाएगा, उत्तर अटलांटिक महासागर से आपका बृहद ट्रंक मार्ग संबंधित है। अगला प्रश्न देखिए, तो बताइए जी, अब तक हम लोगों ने 86 नंबर प्रश्न को किया, 86 में किसी को कहीं पे कोई दिक्कत है? अभी भी बता रहे हैं कि जो प्रश्न आपको याद नहीं है फटाक फटाक अभी क्लास के टाइम में उसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ताकि आप केवल उस समय रिवीजन करके, जैसे कि रात भर में उसका रिवीजन आप मार सकते हैं। जैसे आपको लगे कि नहीं छियासी नंबर हमको पहले से नहीं याद था, तो गप से ऊपर से दो हाथ ऐसे उंगली कीजिए, आपका स्क्रीनशॉट क्या हो जाएगा, टेक हो जाएगा और प्रश्न आपका रह जाएगा, बाद में उसको डिलीट कर दीजिएगा। क्लियर? अगला प्रश्न देखिए, हाँ स्क्रीनशॉट लेते जाइएगा, एक भी प्रश्न नहीं छूटेगा भाई, एक भी प्रश्न नहीं छूटेगा। बिहार बोर्ड के दादा हैं हम लोग बैठे हुए हैं यहाँ पे, वो लोग का क्वेश्चन सेट करेगा, बड़े बड़ाई ना करे, बड़े ना बोले बोल, है ना। चलिए अगला प्रश्न देखिएगा, करेंगे नहीं अपने बच्चों के सामने, सर आपके लिए दुआ किए थे, आपका आवाज़ ठीक हुआ कि नहीं? हाँ हुआ हुआ, बिल्कुल हुआ, थैंक यू थैंक यू, बहुत हुआ बहुत हुआ। सर एक बार और क्लास कर लेंगे, हाँ कर लीजिएगा, स्क्रीनशॉट मार लीजिएगा। कौन है? अमरूल। चलिए अमरूल, अमरूल से मेरी मुलाकात हुई थी कुछ दिन पहले ही, पटना आए थे अमरूल तो। चलिए, बिग इंच पाइपलाइन परिवाहित करता है किसको? पेट्रोलियम को, दूध को, जल को या एलपीजी को? तो याद रखिएगा बिग इंच पाइपलाइन जो है वो पेट्रोलियम को ही प्रभावित करता है, यानी कि ऑप्शन ए आपके हो जाएंगे, प्रवाहित करता है। प्रवाहित मतलब कि एक जगह से दूसरे जगह ले जाना। अगला प्रश्न देखिएगा, निम्न में से कौन इथोपिया की राजधानी है? तो याद रखिएगा इथोपिया की राजधानी आपके अदीस अबाबा, और अदीस अबाबा को नवीन पुष्प के नाम से भी जाना जाता है, तो नवीन पुष्प के नाम से भी जाना जाता है अदीस अबाबा को, तो याद रखिएगा। पाउडर जी कह रहे हैं कि सर हमें लोगों को भी बुलाया कीजिए, तो हम किसी को बुलाते नहीं हैं, बच्चे खुद आते हैं, मेरे पास कॉल करते हैं तो हम मिल ही लेते हैं। क्योंकि अगला प्रश्न देखिएगा, प्रश्न संख्या 89 नंबर, स्वेज नहर जोड़ती है, बुलाकर थोड़ी ना खर्चा करवाना है झूठ मूठ का। और वो भी लड़की को, लड़की को तो और नहीं बुलाएंगे, सब ले जाइएगा, गोलगप्पा ऐसी महंगा हो गया है, दस रुपया में पाँच को देवे करता है, है ना जी, बीस पच्चीस रुपया का सब खा जाएगा। अगला देखिएगा, यहाँ पर स्वेज नहर जोड़ती है अटलांटिक महासागर को प्रशांत महासागर को, भूमध्य सागर को लाल सागर से, भूमध्य सागर को हिंद महासागर से, या भूमध्य सागर को आर्कटिक महासागर से। तो याद रखिएगा स्वेज नहर जो होती है दोस्तों, बहुत अच्छा आप लोगों ने ऑप्शन ए किया। अरे यार, बहुत बच्चे बी भी कर रहे हैं, बहुत अच्छे ए भी कर रहे हैं। मैं आपको बता दूं सही आंसर आपका ऑप्शन बी ही होगा। भूमध्य सागर को लाल सागर को लाल सागर से, तो याद रखिएगा जी, अब भूलिएगा नहीं। अगला देखिएगा प्रश्न नब्बे नंबर प्रश्न है आपका कि निम्न आर्थिक क्रियाओं में कौन ग्रामीण अधिवासों से संबंधित है। तो याद रखिएगा ग्राम ग्रामीण में गांव में लोग कौन सी आर्थिक क्रियाकलाप करते हैं, ग्रामीण अधिवासों में कौन सा क्रियाकलाप होता है। देखिए निम्न आर्थिक क्रियाओं में कौन ग्रामीण अधिवासों से संबंधित है, प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक या चतुर्थ, कौन है? तो प्राथमिक है दोस्तों, ठीक है। साबिया जी, शफक परवीन जी, तो शफक परवीन जी आप तो बहुत दिनों से जुड़े हुए हैं। सलमा शाहिद जी आप भी बहुत दिनों से हैं, जितेंद्र कुमार यादव जी, चंदन जी, आ, आप लोग फटाफट से आंसर को करने का प्रयास करेंगे और याद कीजिएगा। और मैं फिर कर रहा हूँ कि जो प्रश्न आपको नहीं याद रहे उसका स्क्रीनशॉट अभी लेते जाइएगा ताकि आपको वीडियो दोबारा ना देखना पड़े, समय क्योंकि बहुत कम है, दोबारा देखिए कर क्या कीजिएगा। देखिए प्रश्न इक्यानवे नंबर, हाँ अगला देखिए, किस प्रकार की बस्ती सड़क, नदी और नहर के किनारे पाई जाती है। हाँ देखिए एकदम याद करने वाला क्वेश्चन नहीं है। सड़क के किनारे जाते हैं तो कैसा बस्ती आपको मिलता है, सड़क के किनारे जाते हैं तो लाइन बाय लाइन से मिलता है ना, एक यहाँ घर, एक यहाँ घर, एक यहाँ घर, एक यहाँ घर, लाइन बाय लाइन से मिलता है। तो सड़क, नदी, नहर के किनारे रेखीय बस्ती, रेखीय बस्ती मिलता है। रेखीय इसी को ना कहता है, सीधी लाइन को रेखीय कहते हैं। तो रेखीय बस्तियाँ आपकी हो जाती है। कहता है निम्न में कौन सांस्कृतिक नगर है। देखिए सांस्कृतिक नगर की बात की जा रही है जी, तो बताइएगा, सांस्कृतिक नगर की बात की जा रही है तो बताइएगा, कहीं नहीं जाइए, आंसर कीजिए, आंसर कीजिए, प्रश्नों को देखिए, आज आपको आंसर करना है भाई, मैं तो केवल मिला रहा हूँ, बस आपके आंसर को मिला रहा हूँ, बस आपके रिवीजन को देख रहा हूँ कि आपका कितना रिवीजन हुआ, और आप लोग भी अपने आप को जान पाइएगा कि हाँ मेरी तैयारी कितनी है। क्योंकि एक बच्चे का मैसेज आ रहा था कि सर मैंने पूरा पढ़ लिया है लेकिन मुझे विश्वास ही नहीं हो रहा है कि मेरा एग्जाम अच्छा जाएगा कि ख़राब। तो एक बात ध्यान रखिए, अगर आपने अगर आप सभी प्रश्नों को अटेम्प्ट कर पा रहे हैं तो समझिए कि आपका एग्जाम अच्छा जाएगा। निम्न में कौन सांस्कृतिक नगर है, तो याद रखिएगा सही आंसर आपके क्या हो जाएंगे। देखिए जेरूसलम में ईसा मसीह का जन्म हुआ था, बिल्कुल सांस्कृतिक नगर है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखिए, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के किस राज्य की जनसंख्या सबसे कम है? पूछा ना जी, इसको स्क्रीनशॉट अभी आप ले ले लीजिए, जिनको नहीं याद है वो इस प्रश्न का स्क्रीनशॉट अभी ले लेंगे। प्रश्न बहुत लाजवाब है आपके लिए और इम्पोर्टेंट रहेगा, तो इसीलिए कह रहा हूँ कि जिनको ना याद है वो इसको स्क्रीनशॉट ले लेंगे। इसका आंसर मैं अभी टिक लगा दे रहा हूँ। प्रश्न है आपका, तो सिक्किम याद रखिएगा, सिक्किम आपके सही जवाब हो जाएंगे। अनुसार भारत के किस राज्य की जनसंख्या सबसे कम है? देखिए यहाँ पे राज्य पूछ रहा है, कभी कभी क्या पूछता है ध्यान देकर बनाइएगा, कभी कभी पूछ देगा यहाँ पे केंद्र शासित प्रदेश, तब उस समय दूसरा आंसर होगा। अभी पूछ रहा है आपसे राज्य, तो सिक्किम हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, वो भी बताऊंगा कि क्या होगा। देखिए किस भाषा परिवार की जनसंख्या सबसे कम है, एकदम सिंपल है, बहुत अच्छा प्रश्न है, पूछा जाएगा एग्जामिनेशन में, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा।
भारत में किस भाषा परिवार की जनसंख्या सबसे कम है? तो याद रखिएगा सही आंसर आपके हो जाएंगे सबसे ज़्यादा, सबसे कम किसका है जी? तो चीनी तिब्बती का है ना। तो ऑप्शन सी आपके हो जाएंगे चौरानवे का ऑप्शन सी हो जाएगा चीनी तिब्बती। बहुत अच्छे भाई, याद रखना है। अगला प्रश्न देखिए, 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार में प्रति वर्ग किलोमीटर जनसंख्या घनत्व कितना है? तो 1106 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर बिहार में रह रहे हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार प्रति वर्ग किलोमीटर पे 1106 व्यक्ति रह रहे हैं, तो सही आंसर आपका पंचानवे का ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिएगा फिर छियानवे नंबर, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की साक्षरता का प्रतिशत कितना है? तो याद रखिएगा 2011 की जनगणना के अनुसार पूछ रहा है, देखिए 2011 से भर भर के पूछ रहा है जी, तो 2011 वाले चीज़ों को आप ध्यान में रखिएगा। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की साक्षरता का प्रतिशत कितना है? सही आंसर आपके ऑप्शन भी हो जाएंगे चौहत्तर पॉइंट जीरो चार प्रतिशत। ठीक है, तो चौहत्तर पॉइंट जीरो चार प्रतिशत आपके सही जवाब हो जाएंगे। अगला प्रश्न देखिएगा संतानवे नंबर आपका कि निम्न राज्यों में कौन कपास उत्पादक नहीं है, यानी कि कपास का उत्पादन किस राज्य में नहीं होता है? आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, हरियाणा या छत्तीसगढ़। तो कपास उत्पादन आपका कहाँ में नहीं होता है दोस्तों? छत्तीसगढ़ आपके सही जवाब हो जाएंगे। आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र और हरियाणा इन सभी जगहों पे कपास का उत्पादन होता है, लेकिन छत्तीसगढ़ में कपास का ज़्यादा उत्पादन नहीं होता है, इसलिए कपास उत्पादक राज्य में इसको नहीं रखा गया है। ठीक है, और भी कराऊँ प्रश्नों को, दो सौ तीन सौ प्रश्न कर के जाना है ना, कर लीजिए, मौका बार बार थोड़ी आएगा। कितने लोग रेडी हैं 300 प्रश्न को करने के लिए? 100 प्रश्न कर ही लिए हम लोग, थोड़ा सा और समय लगेगा, फटाफट से हम लोग सारे प्रश्नों कर लेंगे, थोड़ा स्पीड फास्ट भी करेंगे हम। देखिए प्रश्न, प्रश्न यहाँ पर है, देखिए अंठानवे नंबर, निम्न में कौन भारतीय कृषि की समस्या है? तो निम्न उत्पादकता, विखंडित जोन, अनियमित मानसून, उपरोक्त सभी। तो भारत में कृषि की समस्या मैंने बताया कि सब हो जाएगा आपका, सब आपके सही जवाब हो जाएंगे। अगला प्रश्न देखिएगा, निम्न में कौन सबसे छोटी है? निम्न में कौन सबसे छोटी है? Narmada basin, Godavari basin, Mahi basin या तापी बेसिन? सबसे छोटी की बात आपसे पूछी जा रही है, तो सबसे छोटी माही बेसिन है ना, तो ऑप्शन सी आप लोग याद रखिएगा। एग्जाम में देखो, अगर हो सके तो एग्जाम देने से पहले, अगर खाने की बात कोई बच्चा कर रहा है तो एग्जाम देने से पहले अगर आपको सर्दी ना हुआ हो तो आप एक बनाना यानी कि एक केला, एक या दो केला खाकर अगर आप एग्जाम में जाएंगे बैठने तो आप बिल्कुल ताजगी का एहसास करेंगे, अगर हो सके तो। सर्दी ना रहे तो, ऐसा नहीं कि अगर सर्दी रहे और खा लीजिएगा तो, तो और दिक्कत हो जाएगा। तो मैं भी अगर मैं आपको बतलाता हूँ, क्योंकि इसमें आपको पूरा का पूरा वहाँ पे एनर्जी मिलता रहेगा और आप पूरे अच्छे तरीके से लिखिएगा, ठीक है। इसीलिए पता है आपको दही लोग मतलब खा कर जाते हैं, ये सब करता है, सब एनर्जी वाला चीज़ होता है। तो ज़्यादातर अगर आपको मतलब ज़्यादा चाहिए कि हाँ हम एक्टिवनेस के साथ पूरा माइंड फ्रेश के साथ एग्ज़ाम दें, तो एग्ज़ाम देने से कुछ समय पहले आप केला ज़रूर खा सकते हैं। जिनको अगर सर्दी ना रहे वो केला खा सकते हैं, एक आध केला ज़रूर खाइए, एक आध दो केला खा कर जाइए एग्ज़ाम देने, आज बहुत अच्छे से आप लिखिएगा।
हाँ, सेकेंड सीटिंग है तभी तो बता रहा हूँ, सुबह में थोड़ी बताऊंगा। तो याद रखिए ऑप्शन सी। आगे देखिएगा प्रश्न, तापी बेसिन भी, अच्छा तापी बेसिन का भी संख्या कम है, है ना, माही बेसिन और तापी बेसिन। अगला देखिए 100 नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में कोयला खाद्यान्नों में कौन जो है वो झारखंड में नहीं है? बोकारो, गिरिडीह, सिंगरौली या झरिया। देखिए कौन जो है वो झारखंड में नहीं है, तो सिंगरौली आपका मध्य प्रदेश में पढ़ाया है मैंने, तो ऑप्शन सी आपका हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिएगा 101 नंबर, निम्न नदियों में कौन जो है पूर्व की ओर प्रवाहित नहीं होती है? तो निम्न नदियों में कौन जो है वो पूर्व की ओर प्रवाहित नहीं होती है? तो सही जवाब आपके क्या हो जाएंगे? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, पूर्व की ओर प्रवाहित नहीं होती है। बैतरणी, स्वर्णरेखा, ताप्ती और कृष्णा। 101 का आंसर कीजिए। ताप्ती लगा रहे हैं लोग। हम्म हम्म ताप्ती। देखिए कृष्णा भी जो है ना वो पूर्व की ओर प्रवाहित नहीं होती है। डी और C most of the student का आ रहा है। ताप्ती नदी पूर्व की ओर प्रवाहित होती है, टी डी वाला याद रखिए, कृष्णा सही जवाब। अगला देखिएगा प्रश्न, निम्न राज्यों में किसमें हीराकुंड परियोजना अवस्थित है? हीराकुंड परियोजना किसमें अवस्थित है? उड़ीसा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र। हीराकुंड परियोजना आपका कहाँ में अवस्थित है जी? सही जवाब आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए उड़ीसा में। अगला प्रश्न देखिएगा कि निम्नलिखित में कौन पूर्व मध्य रेलवे मंडल का मुख्यालय है? देखिए वीवीआई रहेगा एकदम 100% श्योर रहिए, 100% श्योर रहिए, ये सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट है। पूर्व, यहाँ पर ध्यान रखिएगा, एक पूर्व मध्य रेलवे हो जाएगा और एक आपका पश्चिम होता है, तो पश्चिम मध्य रेलवे का भी पूछ देता है। तो अभी पूछ रहा है पूर्व मध्य रेलवे का मंडल का मुख्यालय, सही जवाब आपका ऑप्शन डी हो जाएगा हाजीपुर। अगला देखिएगा प्रश्न 104 नंबर, निम्नलिखित में कौन सर्वाधिक जनसंख्या वाला मेगा नगर है? निम्नलिखित में कौन सर्वाधिक जनसंख्या वाला मेगा नगर है? मुंबई, कोलकाता, दिल्ली, चेन्नई। सही जवाब आपके ऑप्शन ए हो जाएंगे, मुंबई जो है वो सर्वाधिक जनसंख्या वाला मेगा नगर है। अगला देखिएगा 105 नंबर कि निम्नलिखित राज्यों में किसमें जवाहरलाल नेहरू पतन अवस्थित है? जवाहरलाल नेहरू पतन, पतन से इस बार अभी क्रेज चल रहा है पतन का, तो पतन से भी प्रश्न आपके पोर्ट से पूछे जा रहे हैं। तो प्रश्न पूछ रहा है कि किस राज्य में जवाहरलाल नेहरू पतन अवस्थित है? सही जवाब आपके क्या हो जाएंगे? ऑप्शन सी महाराष्ट्र। ठीक है, तो जवाहरलाल नेहरू पत्तन आपके कहाँ में है? तो महाराष्ट्र में। पढ़ाया था ना मैंने अभी इधर ही हाल ही फिलहाल में तो पढ़ाया हूँ। मुंबई सही है, मुंबई। अरे अगला देखिए 105 का सी। 106 देखिएगा, भारत में सर्वाधिक संख्या में शरणार्थी कहाँ से आए थे? भारत में सबसे ज़्यादा संख्या में शरणार्थी कहाँ से आए थे? श्रीलंका से, श्रीलंका से, नेपाल से, म्यांमार से या बांग्लादेश से? तो याद रखिएगा सही जवाब आपका 106 का आपका ऑप्शन डी हो जाएगा बांग्लादेश से, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, ध्वनि प्रदूषण के मुख्य स्रोत क्या हैं? तो ध्वनि प्रदूषण का सबसे ज़्यादा जो स्रोत है आपका उद्योग हो जाएगा, मोटर वाहन, लाउड स्पीकर, ये सब जो है आपके ध्वनि प्रदूषण के सोर्सेज हैं, ध्वनि प्रदूषण के स्रोत हैं। अगला प्रश्न देखिए 108 नंबर कि जनसंख्या वृद्धि दर सर्वाधिक है अफ्रीका में, एशिया में, उत्तर अमेरिका में या दक्षिण अमेरिका में? तो जनसंख्या वृद्धि दर सबसे ज़्यादा जो अधिक है आपका वो आपका ऑप्शन ही हो जाएगा अफ्रीका में, ठीक है। तो अफ्रीका याद रखिएगा। चलिए टोटल अभी तक हम लोगों ने 108 प्रश्नों को कर लिया है, अभी और भी प्रश्नों को करेंगे, छोड़ेंगे कैसे। चलिए 109 नंबर प्रश्न आपके समक्ष आ गया, कहता है कि ट्रांस महाद्वीपीय स्टुअर्ट महामार्ग को जोड़ता है, कौन जोड़ता है जी? ऑप्शन है वैंकूवर को सेंट जॉन से, चेंगडू को लहासा से, एडमोंटन व एनक्रोस से या डार्विन को मेलबर्न से। ये आपके मॉडल का प्रश्न है, मैंने यहीं से इस प्रश्न को इसमें डाला है। सही जवाब आपका डार्विन को मेलबर्न से, डार्विन को मेलबर्न से हो जाएगा, ठीक है, तो ऑप्शन डी। अगला देखिए, निम्नलिखित दक्षिण अमेरिकी देशों में कौन जो है ओपेक का सदस्य है? देखिए निम्नलिखित दक्षिण अमेरिकी देशों में कौन जो है वो ओपेक का सदस्य है? सही आंसर आपका याद रखना है दोस्त ऑप्शन डी वेनेजुएला, वेनेजुएला आपके सही जवाब हो जाएंगे। निम्नलिखित में कौन जो है वो तृतीयक आर्थिक क्रियाकलाप है? खेती, व्यापार, बुनाई या आखेट। एक बार फिर से क्लियर कर दे रहा हूँ, प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक को आप पूरा ध्यान में रखिएगा। प्राथमिक में आपके जो भी होते हैं वो ग्रामीण अधिवासों से संबंधित होता है, द्वितीयक में आपका जो होता है वो उद्योग से संबंधित होता है, तीसरा आपका सेवा से संबंधित होता है, चौथा में आपका थोड़ा सा सेवा को मॉडिफाई कर दीजिए तो सेवा से हो जाता है, और आपका चौथा जो आपका हो जाता है वो थोड़ा सा उससे हाई हो जाता है, पंचम में आपको पता है और हाई हो जाता है। तो तीनों के बारे में याद रखिएगा। निम्नलिखित में कौन तृतीय क्रियाकलाप है? सेवा कौन सा हो गया? तो व्यापार हो गया आपका। अगला देखिए, मानव विकास सूचकांक में विश्व में निम्नलिखित देशों में किसकी कोटि जो है सबसे ज्यादा है? तो सबसे ज्यादा आपका नॉर्वे का है, ठीक है, तो नॉर्वे आपके सही जवाब हो जाएंगे। अगला देखिए, उत्तर दक्षिण गलियारा जोड़ता है किसको किससे जोड़ता है? तो उत्तर दक्षिण गलियारा दोस्तों श्रीनगर को कन्याकुमारी से जोड़ता है। देखिए श्रीनगर को कन्याकुमारी से याद रखिएगा। इतना प्रश्न कर लिया आपने। 114 नंबर प्रश्न देखिएगा, किसी झील के चारों ओर बसा हुआ अधिवास किस प्रतिरूप में आएगा? तो झील के चारों ओर वृत्ताकार रहता है। झील में अगर जाइएगा तो झील के चारों ओर देखिएगा तो आपका वृत्ताकार बस्तियां आपको देखने के लिए मिलता है, ठीक है। तो 114 का आपका क्या हो जाएगा? तो 114 का आपका क्या हो जाएगा? वृत्ताकार ही होता है। बस्तियों को देख लीजिएगा। अगला देखिए 115 नंबर, खट्टे रसदार फलों की कृषि संबंधित है। तो ये भूमध्य सागरीय कृषि जितनी भी होती है वो खट्टे रसदार, भूमध्य सागरीय में आपका क्या होता है, खट्टे और रसदार फलों की ही कृषि होती है। तो याद रखिएगा खट्टे रसदार फलों की कृषि आपका भूमध्य सागरीय कृषि से संबंधित है। अगला आप देखिएगा, निम्नलिखित में से भारत में पुरुष प्रवास का प्रमुख कारण कौन सा है? तो भारत में जो पुरुष जो प्रवास करते हैं, देखिए ये जो शब्द है याद रखिएगा, पुरुष प्रवास बहुत इंपॉर्टेंट शब्द है। प्रश्न पूछ रहा है कि निम्नलिखित में पुरुष प्रवास आपका, अरे यार प्रश्न छूट गया क्या कुछ? हाँ छूट गया। देखिए 116 नंबर प्रश्न देखिएगा, प्रश्न कहता है कि निम्न में से किस अर्थव्यवस्था में उत्पादन का स्वामित्व व्यक्तिगत होता है? तो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में व्यक्तिगत होता है। पूंजीवादी मतलब प्राइवेटाइजेशन, प्राइवेट हर आदमी का अपना अपना होता है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन औद्योगिक अवस्थापना का प्रमुख कारक नहीं है? यानी कि कोई भी आपको उद्योग अगर अवस्थापना करना है, स्थापित करना है, तो कौन जो होता है वो मेजर कारक नहीं है? बाजार, पूंजी, जनसंख्या या ऊर्जा। तो सही जवाब आपका क्या हो जाएगा? देखिए बाजार भी देखना पड़ता है हम लोग को कि अगल बगल में बाजार है कि नहीं। जनसंख्या जो होता है वही आपका हो जाएगा सही जवाब। जनसंख्या पे ज़्यादा लोग ध्यान नहीं देते हैं, जनसंख्या रहे या ना रहे फिर भी आप लोग कर लेते हैं। अगला देखिएगा, मतलब वहाँ पे फैक्ट्री स्थापित कर सकते हैं। विश्व के प्रमुख समुद्री पतन निम्नलिखित में से किस प्रकार के हैं? तो जो सबसे ज़्यादा मोस्ट ऑफ द विश्व के जो पतन है वो आपका विस्तृत पतन है, है ना। ऑप्शंस को देखते हैं, ऑप्शन क्या है आपका? तो ऑप्शन देखिए आपका विस्तृत पतन, तो ऑप्शन सी आपके सही जवाब हो जाएंगे विस्तृत पतन। अगला देखिएगा प्रश्न संख्या 119 कि निम्नलिखित में से भारत में पुरुष प्रवास का प्रमुख कारण कौन सा है? तो भारत में सबसे ज़्यादा जो पुरुष प्रवास होता है दोस्तों 119 का आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, काम और रोजगार। काम और रोजगार, विवाह के लिए कौन प्रवास करता है? जो करिया होगा वही ना, मतलब फैमिली को देखना है तो फैमिली के देखने के लिए कौन लोग प्रवास करता है? काम के लिए प्रवास करेगा, रोजगार के लिए, शिक्षा के लिए। घरे तो पिताजी मार मार के पढ़ाते हैं तो पढ़वे नहीं करता है कोई, शिक्षा के लिए प्रवास करेगा, करता है, होते हैं ना कुछ लोग होते हैं करते हैं प्रवास, लेकिन ज़्यादातर जो लोग हैं काम और रोजगार के लिए ही प्रवास करते हैं। अगला प्रश्न देखिएगा, सहकारी कृषि सबसे ज़्यादा सफल रही। याद रखिएगा सामूहिक कृषि और सहकारी कृषि बोले तो दोनों एक ही हैं लेकिन थोड़ा सा डिफरेंट है। तो सहकारी कृषि सबसे ज़्यादा सफल कहाँ में रही है? रूस में, नीदरलैंड में, डेनमार्क में या भारत में? तो याद रखिएगा सबसे ज़्यादा जो सहकारी कृषि सफल रही है वो आपका डेनमार्क आपके सही जवाब हो जाएंगे ऑप्शन बी। अगला देखिएगा, निम्नलिखित केंद्र शासित प्रदेशों में, देखिए आ गया ना प्रश्न आ गया अभी, मैंने बोला था कि राज्य और केंद्र शासित प्रदेश दो तरह के प्रश्न आपसे पूछ दिए जाते हैं, तो ध्यान रखिएगा, पहले ही मैंने आपको इसके बारे में बताया था। और प्रश्न आ भी गया, पूछ रहा है कि निम्नलिखित केंद्र शासित प्रदेशों में किसका साक्षरता दर उच्चतम है? चंडीगढ़, अंडमान और निकोबार, दमन और दीव या लक्षद्वीप। तो सही आंसर आपके 121 का क्या हो जाएगा? टेलीग्राम पे ऑलरेडी सब चीज़ भेजा जा चुका है। 180 का, 121 का आपका ऑप्शन डी लक्षद्वीप हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिएगा, आईटीडीपी है, आईटीडीपी क्या है? तो आईटीडीपी एक बार मैंने थोड़ा सा गलत, ये जो है आईटीडीपी आपका कहाँ गया, समन्वित पर्यटन विकास प्रोग्राम नहीं होगा, समन्वित परिवहन विकास प्रोग्राम नहीं होगा, समन्वित जनजातीय विकास प्रोग्राम नहीं होगा, समन्वित विकास विकास प्रोग्राम नहीं होगा, तो होगा क्या भाई? तो आप लोग बताइए। 122 का ऑप्शन नंबर आपका सी ही होगा। तो याद रखिएगा जनजातीय विकास प्रोग्राम, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी को याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में कौन सी खाद्य फसल है? तो याद रखिएगा खाद्य फसल आपके सही जवाब हो जाएंगे। 123 का आपका गन्ना, कॉफी, चुकंदर, मक्का। अरे यार मक्का भी तो खाने वाला फसल है, गन्ना, चुकंदर, हाँ चुकंदर। सही आंसर आपका ऑप्शन सी मक्का हो जाएगा। खाद्य फसल आपका कौन है? तो मक्का आपका खाद्य फसल है। अगला देखिएगा प्रश्न, निम्नलिखित में से सर्वाधिक प्रदूषित नदी कौन सी है? तो सबसे ज़्यादा प्रदूषित नदी यमुना नदी जो कि दिल्ली में है, तो 124 का ऑप्शन डी हो जाएगा, ऑप्शन डी यमुना नदी। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग दूसरे उद्योग के लिए कच्चा माल तैयार करता है? तो याद रखिएगा कौन सा उद्योग जो होता है वो दूसरों के लिए कच्चा माल तैयार करता है, तो आधारभूत उद्योग। इसी पे सब क्या होता है, आधारित रहता है। तो ऑप्शन ए आपका हो जाएगा आधारभूत उद्योग। अगला देखिएगा प्रश्न, निम्नलिखित राज्यों में किसका जीरो से छः आयु वर्ग में लिंगानुपात न्यूनतम है? सबसे मतलब जीरो से छः वर्ष में सबसे कम आपके जो जनसंख्या पिरामिड होता है उसी के आधार पर इसको दर्शाया जाता है। तो अब पूछ रहा है आपसे कि निम्नलिखित राज्यों में किसका जीरो से छः आयु वर्ग में लिंगानुपात सबसे कम है? तो सही जवाब आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हरियाणा का। क्लियर। अगला देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र सघन जनसंख्या वाला है? सघन मतलब ज़्यादा जनसंख्या वाला, तो दक्षिण पूर्वी एशिया जो है वो आपका ज़्यादा जनसंख्या वाला है, तो ऑप्शन ए आपके सही जवाब हो जाएंगे। फिर नेक्स्ट प्रश्न हम लोग देख लेते हैं। तो टोटल 127 नंबर प्रश्न कर चुके हैं अभी तक हम लोगों ने, और आपको मज़ा भी आया होगा सारे प्रश्नों को करने में। ऐसा लग रहा होगा कि हाँ मैंने कुछ पढ़ा है, एक साल में मैंने कुछ ना कुछ तो ज़रूर पढ़ा है। ऐसा महसूस अगर आपको हो तो समझ जाइए कि आप पढ़ रहे हैं। अगला प्रश्न देखिएगा 128 नंबर कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के किस राज्य में नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत सर्वाधिक था? नगरीय, देखिए प्रश्न समझिए, प्रश्न क्या करा है दोस्त कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के किस राज्य में नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत सर्वाधिक था, यानी कि यहाँ पे नगरीय जनसंख्या सबसे ज्यादा थी। तो सही आंसर आपका ऑप्शन सी होगा महाराष्ट्र, याद रखिएगा। नहीं नहीं नहीं, बी नहीं होगा, बी नहीं होगा, गोवा नहीं होगा दोस्त। 128 का आपका ऑप्शन सी होगा महाराष्ट्र। ठीक है, सृष्टि जी आपका सही है। अगला देखिएगा प्रश्न, इसका स्क्रीनशॉट आप लोग लीजिए फटाक से, गलत है आप लोग का, सी याद कीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न देखिए, डॉक्टर महबूब उल हक कहाँ के निवासी थे? तो डॉक्टर महबूब उल हक जो थे वो आपके कहाँ के निवासी थे? ऑप्शन भी आपके पाकिस्तान हो जाएंगे। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन सा भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय महामार्ग है? तो सबसे लंबा राष्ट्रीय महामार्ग आपका एन एच चौवालीस, एन एच चौवालीस भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय महामार्ग। देखिए 131 नंबर प्रश्न आपका है कि निम्नलिखित रोगों में से कौन सा जल जन्य है, मतलब जल से जिसका जन्म होता है, मतलब जल जनित रोग है। तो श्वसन संक्रमण, ये तो श्वसन मतलब आप समझ ही गए कि किससे किस चीज़ से रिलेटेड होगा इसका, सांस यानी कि वायु से होगा। नेत्र सले तो ये भी नहीं, वासनील शोथ नहीं होगा, आपका अतिसार आपका सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। तो वासन, वासनली शोथ जो है ये भी नहीं होगा, अतिसार आपके सही जवाब हो जाएंगे। अगला देखिएगा, भिलाई किस वर्ग का नगर है? तो भिलाई जो है किस वर्ग का नगर है? बत्तीस नंबर प्रश्न का आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, औद्योगिक नगर है। भिलाई भी आपका क्या है? तो औद्योगिक नगर है। अगला देखिएगा, निम्नलिखित राज्यों में से किसमें प्रमुख तेल क्षेत्र स्थित है? तमिलनाडु, असम, बिहार या राजस्थान? तो सबसे ज्यादा तेल क्षेत्र आपका असम, ऑप्शन बी आपका हो जाएगा असम में है। अगला प्रश्न देखिएगा, सिंचित क्षेत्रों में मृदा निम्नीकरण का मुख्य कारण क्या है? देखिए मृदा निम्नीकरण मतलब क्या होता है? भूमि की उर्वरता में कमी। तो वही बोल रहा है कि मृदा निम्नीकरण का मुख्य कारण कौन है? तो सही आंसर आपका चौंतीस का ऑप्शन डी हो जाएगा, मृदा में लवणता। जब मृदा में एसिड की मात्रा जब ज़्यादा हो जाती है तभी ना उसमें चूना उना देकर हम लोग उसको सही करने का प्रयास करते हैं, क्योंकि चूना चूंकि बेस होता है तो एसिड और बेस का आपने क्लास टेंथ में रिएक्शन पढ़ा होगा, किनको किनको याद है? क्षार, अम्ल, धातु ये सब नहीं आप पढ़े हैं क्लास टेंथ में, केमिस्ट्री में पढ़ने के लिए जरूर मिला होगा चैप्टर टू में ही केमिस्ट्री में, तो याद रखिएगा। तो सिंचित क्षेत्रों में मृदा निम्नीकरण का मुख्य कारण आपका क्या है? तो आपका मृदा लवणता है। अगला प्रश्न देखिएगा, यूरोपवासियों द्वारा यूरोपवासियों द्वारा अपने उपनिवेशों में किस प्रकार की कृषि का विकास किया गया था? तो यूरोपवासी जो थे वो रोपण कृषि यानी कि जो बागानी कृषि थी उस पर ज़्यादा ध्यान देते थे। सही आंसर आपका ऑप्शन भी हो जाएगा रोपण कृषि, ठीक है, रोपण कृषि। अंगूर की खेती तो ये आपका क्या पे भूमध्य सागरीय कृषि होता है। मिश्रित कृषि आपको पता है कि जिसमें लोग मवेशी भी पालते हैं, लोग खेती भी करते हैं, मतलब सब चीज़ों को मिलाकर काम करते हैं, उसको मिश्रित कृषि के अंतर्गत रखते हैं। अगला प्रश्न देखिएगा, 136 नंबर प्रश्न, 135 तक हमने किया था ना। देखिए प्रश्न है आपका कि सलेम इस्पात उद्योग है कहाँ में? तमिलनाडु में, आंध्र प्रदेश में, और दो ऑप्शन गायब हो गया। देखिए सलेम इस्पात उद्योग है कहाँ में? तमिलनाडु में, कर्नाटक में, आंध्र प्रदेश में या महाराष्ट्र में? सही आंसर आपके ऑप्शन क्या हो जाएंगे? ऑप्शन ए हो जाएगा, तमिलनाडु में सलेम है आपका। अगला देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा भू उपयोग जो है संवर्ग में नहीं है, जिसका उपयोग हम लोग नहीं कर रहे हैं? तो बहुत सिंपल सा प्रश्न है जी, सीमांत भूमि का हम लोग उपयोग जो होता है वो नहीं करते हैं। ये कृषि योग्य व्यर्थ भूमि को भी हम लोग अच्छा बनाकर उपयोग में ला देते हैं, लेकिन सीमांत भूमि का उपयोग नहीं होता है। देखिए 138 नंबर प्रश्न है आपका, भारत में सर्वाधिक सोना किस राज्य में पाया जाता है? तो सबसे ज़्यादा सोना जो है अगर हम लोग भारत की बात करें तो ऑप्शन सी कर्नाटक है। ऐसा सुनने में आया है कि भारत के पूर्णिया में भी बहुत ज़्यादा आपके सोना मिले हैं, तो मे भी हो सकता है कुछ दिन बाद बिहार में, आपके बिहार के पूर्णिया में भी मिला है, तो बिहार भी हो सकता है, लेकिन अभी फिलहाल कर्नाटक आपको याद रखना है।
सर हम लोग का कल हिंदी का एग्जाम है, आशीर्वाद दीजिए। बिल्कुल आशीर्वाद वाला वीडियो आएगा ना, अभी बिना आशीर्वाद दिए कैसे भेज दूंगा। अगला देखिए एक सौ उनचालीस नंबर प्रश्न देखिए, किस प्रदूषण द्वारा सर्वाधिक बीमारियां होती है? तो सबसे ज़्यादा ये सर्वे के अनुसार पता चला है कि सबसे ज़्यादा जो बीमारी होती है दोस्तों वो जल प्रदूषण के द्वारा होती है, ठीक है। तो ऑप्शन याद रखिएगा, सबसे ज़्यादा अगर बीमारियों की हम लोग बात करें तो जल प्रदूषण के द्वारा सबसे ज़्यादा जो है बीमारियां होती है। अगला देखिएगा, जनांकिकीय संक्रमण किसने दिया था? तो जनांकिकीय संक्रमण का जो सिद्धांत था वो आपके ऑप्शन सी हो जाएंगे, नोएस्टिन द्वारा दिया गया था। मजा आ रहा है सभी को? भले ही मैं आपको बड़ा ही बड़ा ही सिस्टमेटिक तरीके से बहुत ही आराम तरी आराम आराम से प्रश्नों को करा रहा हूँ, लेकिन रिवीजन करने में बल बिल्कुल मज़ा आ रहा होगा, क्योंकि आपको पहले से लग रहा होगा कि हाँ प्रश्न याद है, प्रश्न को मैंने पहले पढ़ा है और वही प्रश्नों को पढ़ने के लिए मुझे मिल रहा है, तो अच्छा लगेगा ही लगेगा, थोड़ी ना पहली बार आप इसको देख रहे हैं। अगला देखिए एक सौ इकतालीस नंबर प्रश्न, प्रश्न कहता है कि नागपुर योजना किस परिवहन से संबंधित है? तो याद रखिएगा नागपुर योजना जो है आपका दोस्तों वो किस परिवहन से संबंधित है? जल, सड़क, वायु या पाइपलाइन। नागपुर वाला सिंपल सा है, ऑप्शन भी आपका सड़क हो जाएगा। नागपुर परिवहन किससे संबंधित है आपका? तो सड़क से संबंधित है। अगला देखिएगा 142 नंबर प्रश्न है आपका कि निम्न में से कौन जो है वो खाद्य फसल है, मतलब जिसको हम लोग खाते हैं, गेहूं, गन्ना, कॉफी या चुकंदर। किसको खाते हैं जी? सही आंसर आपका ऑप्शन ही हो जाएगा गेहूं को हम लोग खाते हैं, गन्ना, कॉफी, चुकंदर ये सब आपका खाद्य फसल में नहीं आएगा। अगला प्रश्न देखिएगा, किस राज्य में गोंडवाना कोयला पाया जाता है? तो गोंडवाना कोयला आपका झारखंड में है, आपका गोंडवाना कोयला क्षेत्र आपके झारखंड में है, तो याद रखना है। अब इससे फास्ट क्या करूं, सही तो चल रहा है। कितना पाँच बज गया ना, छः बजे तक हम लोग पूरा प्रश्न कर लेंगे, साढ़े छः से हम लोग का हिंदी का क्लास है, तो छः बजे तक हम लोग तीन सौ प्रश्नों को अटेम्प्ट कर लेंगे, आप परेशान मत होइए। अगला देखिएगा प्रश्न यहाँ पे, चाय का सबसे बड़ा उत्पादक देश है श्रीलंका, भारत, पाकिस्तान और म्यांमार। तो याद रखिएगा चाय का सबसे बड़ा उत्पादक देश आपका भारत ही है दोस्तों। चाय का सबसे बड़ा उत्पादक देश जो कि यहाँ पे ऑप्शन है, अकॉर्डिंग टू ऑप्शन देखिए, अकॉर्डिंग टू आप रियल मत जाइए, ऑप्शन पे भी ध्यान दीजिए। तो याद रखिएगा सही आंसर आपका ऑप्शन भी हो जाएगा भारत। अगला प्रश्न देखिएगा, निम्न में से कौन जो है वो कार्यशील जनसंख्या का प्रतिनिधित्व करता है? कार्यशील जनसंख्या के बारे में पढ़ाया है ना दोस्त, कार्यशील जनसंख्या का प्रतिनिधित्व करता है प्रश्न पूछ रहा है, तो पंद्रह से उनसठ वर्ष वाले ही तो कार्यशील जनसंख्या में आते हैं। और ये भी हो सकता है कि ऐसे एग्जाम में पूछ दें कि कार्यशील जनसंख्या से आप क्या समझते हैं, कार्यशील जनसंख्या आयु वर्ग क्या है, तो आपको लिखना होगा कि इसमें जो होते हैं वो आश्रित वर्ग जो होते हैं कार्यशील जनसंख्या पे आपके जो होते हैं प्रौढ़ वर्ग और जो बच्चे वाले वर्ग होते हैं ये सब इस पे आश्रित रहते हैं, तो इसी को हम लोग कार्यशील जनसंख्या आयु वर्ग के नाम से जानते हैं। तो ऐसे ध्यान रखिएगा। अगला देखिएगा प्रश्न एक सौ छियालीस नंबर, विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ है? तो विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय की अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो जिनेवा में आपका है। अगला देखिएगा, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन है? तो क्षेत्रफल की दृष्टि से बात कर लें तो जनसंख्या से तो आपका ऐसे उत्तर प्रदेश है, लेकिन क्षेत्रफल से आपका ऑप्शन सी राजस्थान हो जाएगा। तो एक सौ सैंतालीस का आपका ऑप्शन सी हो जाएगा मित्र, ठीक है। एक सौ का आपका क्या हो जाएगा दोस्त? ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिएगा, भारत में जनसंख्या का सर्वाधिक घनत्व कहाँ है? तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व बिहार में है, तो सही आंसर आपके ऑप्शन ही हो जाएंगे 148 का। फिर हम लोग नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं, एक सौ उनचास नंबर, रबर किस प्रकार की कृषि का उपज है? तो रबर आपका रोपण कृषि है, है ना जी। भूमध्य सागरीय में आपका खट्टा आ जाता है। प्रारंभिक अस्थायी कृषि जो लोग करते हैं, मिश्रित कृषि में दोनों आ जाता है, जैसे कोई धान भी कर रहा है, धान की खेती भी कर रहा है और उधर गाय भैंस भी पाल रहा है, तो मिश्रित कृषि के अंतर्गत आता है। हम लोग के यहाँ मिश्रित कृषि किया जाता है, है कि नहीं? तो याद रखिएगा। तो टोटल अभी तक हम लोगों ने डेढ़ सौ प्रश्नों को कर लिया। मैंने बोला है आपको कि तीन सौ प्रश्न कराऊंगा, तो यानी कि हम लोगों ने आधे अपने आधे हम लोग चले गए हैं, अब आधा और जाना है। चलिए एक सौ पचास नंबर प्रश्न यानी कि फिफ्टी नंबर प्रश्न देखिएगा, कहता है कि भारत की सबसे लंबी नदी कौन है? गंगा, महानदी, नर्मदा या ब्रह्मपुत्र? सपने में भी आपको याद होगा। सही आंसर सर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा सर गंगा नदी। अगला देखिएगा, किस महादेश में सबसे अधिक संख्या में अंतर्राष्ट्रीय पर्यटक आते हैं? तो सबसे ज़्यादा अगर हम लोग महादेश की अगर बात कर लें तो सबसे ज़्यादा आपके उत्तरी अमेरिका में जो होते हैं अंतर्राष्ट्रीय पर्यटक आते हैं। लेकिन पूछ रहा है कि किस महादेश में सबसे अधिक संख्या में जो होता है वो अंतर्राष्ट्रीय पर्यटक आते हैं, तो सही आंसर आपने यूरोप लगाया है, ठीक है। हाँ, यूरोप में भी आते हैं, सही है, यूरोप में भी आते हैं। अब पूछ रहा है सबसे ज़्यादा अधिक संख्या में अंतर्राष्ट्रीय पर्यटक आते हैं कहाँ में? यूरोप। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है आपका कि सोलापुर किस उद्योग के लिए जाना जाता है? देखिए प्रश्न है आपका, सोलापुर किस उद्योग के लिए जाना जाता है? लोहा इस्पात, एल्युमिनियम के लिए, सीमेंट के लिए या सूती वस्त्र के लिए? याद रखिएगा ऑप्शन डी आपका हो जाएगा सोलापुर सूती वस्त्र के लिए जाना जाता है। देखिए पारद्वीप बंदरगाह किस राज्य में है? तो पारद्वीप बंदरगाह की अगर हम लोग बात करें तो 153 का सही आंसर आपका ऑप्शन भी हो जाएगा उड़ीसा में है, है ना। तो उड़ीसा आपको याद रखना है। चलिए थोड़ा फास्ट करने का प्रयास करते हैं, आप लोग भी जल्दी जल्दी आंसर करने का प्रयास कीजिएगा। चलिए दो हज़ार एक की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य का जनसंख्या घनत्व निम्नतम है? देखिए जनसंख्या घनत्व पूछ रहा है, सबसे ज्यादा बिहार का, लेकिन अब पूछ रहा है कि सबसे ज्यादा कम, सबसे कम किसका है? तो अरुणाचल प्रदेश का। अगला प्रश्न देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा पतन पूर्वी तट पर स्थित है? पूर्वी तट पर आपका ये जो ऑप्शन दिया गया है कांडला, मुंबई, न्यू मंगलोर या चेन्नई, तो इनमें से कौन जो है वो पूर्वी तट पर स्थित है? तो ऑप्शन डी आपका चेन्नई जो है वो पूर्वी तट पर स्थित है। अगला प्रश्न देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा शहर ग्रांड ट्रंक सड़क पर स्थित नहीं है? ग्रांड ट्रंक रोड जिसे शेर शेरशाह सूरी मार्ग के नाम से भी जाना जाता है, ग्रांड ट्रंक रोड को ही ना, जो कि भारत का सबसे लंबा रोड है, तो ग्रांड ट्रंक सड़क जो है सबसे लंबा है तो स्थित नहीं है। तो इलाहाबाद, कोलकाता, दिल्ली या लखनऊ। आपको पता है दिल्ली में तो है ये है जी। सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? Option D Lucknow is the right answer. Uttar Pradesh में आपका ग्रांड ट्रंक रोड नहीं है। अगला प्रश्न देखिएगा, औद्योगिकरण से कौन सा प्रदूषण होता है? यानी कि जब इंडस्ट्रियलाइजेशन कहीं पर फैक्ट्री वगैरह ये सब बैठाया जाता है तो कौन सा प्रदूषण होता है? जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण या इनमें से सभी सब होता है। तो एक सौ सत्तावन का बेफिक्र आप ऑप्शन डी कर दीजिएगा कि औद्योगिकरण से सारा प्रदूषण होता है। अगला देखिए, सूती वस्त्र उद्योग में प्रत्यक्ष रूप से कितने लोग लगे हैं? तो लगभग जो आपका एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग है, अभी लेटेस्ट नहीं मैं फिर कर रहा हूँ आपको कि आपको एनसीईआरटी से ही चलना है, तो सही आंसर आपका ऑप्शन सी 10.2 लाख हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन सी आप लोग याद रखिएगा। चलिए 159 नंबर प्रश्न देखिए कि भारत में आधुनिकीकरण तकनीक पर आधारित सूती वस्त्र उद्योग की शुरुआत कब हुई? तो भारत में आधुनिक तकनीकरण पर आधारित सूती वस्त्र उद्योग की जो शुरुआत हुई थी दोस्तों, सही आंसर आपका कितना नंबर है? 159। सही आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा 5000 वर्ष पूर्व। <laughs> नहीं, याद रखिएगा। 159 का आंसर कीजिए। बिल्कुल बहुत अच्छे याद है। सी, अब मैंने सी बताया तो आप लोग सी करने लगे, ये वर्ष पूर्व बोल रहा है। चलिए इसका आंसर कीजिएगा आप लोग फटाफट से। 159 का पहले तो स्क्रीनशॉट लीजिए आप लोग, तब मैं कमेंट में पिन करूंगा। इससे ज़्यादा से ज़्यादा मुझे कमेंट देखने के लिए मिलता है। एक आंसर मैं गलत अगर बतला दूँ ना तो मुझे कमेंट ज़्यादा से ज़्यादा देखने के लिए मिल जाता है, और यूट्यूब में थोड़ा कमेंट आता है तो अच्छा लगता है, कमेंट आना चाहिए। अगला प्रश्न देखिएगा, कावस जी डावर ने किस स्वचालित उद्योग की स्थापना की थी? तो कावस जी डावर का जो संबंध था दोस्तों वो आपके ऑप्शन सी सूती वस्त्र उद्योग से था। अगला प्रश्न देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा खनिज जो है भूरा हीरा के नाम से जाना जाता है? तो भूरा हीरा के नाम से ये फेमस प्रश्न है, अच्छा प्रश्न है, मैंगनीज को जाना जाता है, ठीक है। तो ऑप्शन ए आपके हो जाएंगे। अगला प्रश्न देखिएगा, प्रश्न संख्या एक सौ बासठ, निम्नलिखित में से कौन सा देश कोयला का सबसे बड़ा उत्पादक है? कोयला की अगर हम लोग बात करें तो सही जवाब आपके ऑप्शन डी हो जाएंगे, चीन आपका जो है सबसे बड़ा उत्पादक देश है कोयला का। अगला प्रश्न देखिएगा, निम्नलिखित में से कहाँ लोहा एवं इस्पात उद्योग अवस्थित है? तो लौह इस्पात उद्योग आपका कहाँ पे स्थित है? तो सही आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। देखिए बोकारो में भी है, जमशेदपुर में भी है, सलेम में भी आपका लौह इस्पात उद्योग है, तो इनमें से सभी आपके सही जवाब हो जाएंगे। अगला प्रश्न देखिएगा, ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग किस देश में स्थित है? नहीं जी, कमेंट कीजिए, कमेंट ही तो करने के लिए मैं प्रश्न छोड़ता हूँ, ताकि कम से कम इतना तो पता चले कि 2020 में या 2023 में या 2024 में जो भी बच्चा पढ़ा था उसका कमेंट सेक्शन में नाम तो रहता है। आज आप पुराने वीडियोस को देखते होंगे तो देखते होंगे कि बहुत सारे बच्चों का कमेंट, आप जब कमेंट सेक्शन खोलते होंगे तो, तो ऐसे पता चलता है कि हाँ प्रूफ है, एक तरह सा प्रूफ है कि हाँ मैंने पढ़ा था, यहाँ पे कमेंट दिखा सकते हैं आप। तो ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग किस देश में स्थित है? एक सौ चौंसठ का सही जवाब आपका ऑप्शन बी रूस हो जाएगा ना।
अगला देखिएगा प्रश्न, ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग बनने में कितने वर्ष लगे थे? सही आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा चौदह वर्ष। अगला प्रश्न देखिएगा, निम्नलिखित में से किस प्रदेश को रूस का खजाना कहा जाता है? तो रूस के खजाना के नाम से आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, ट्रांस साइबेरियन को कहा जाता है। अगला प्रश्न देखिएगा, एक सौ सड़सठ नंबर आते हैं, स्क्रीनशॉट लेते जाइएगा जो नहीं याद रहे। अंगूर की खेती कहलाती है दोस्तों, तो अंगूर की खेती वीवीआई प्रश्न है आपका, पूछ देता है बार बार, अंगूर वाला थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। तो अंगूर की खेती को विटीकल्चर के नाम से हम लोग जानते हैं, तो ऑप्शन बी आपके हो जाएंगे। ज्योग्राफिया जनरलिस्ट के लेखक कौन है? पहले चैप्टर में ही पढ़ाया गया आपको, ऑप्शन बी वारेनियस हो जाएंगे। अगला देखिए, बिहार के लोग किस भाषा परिवार से, किस भाषा परिवार समूह से संबंधित है? तो बिहार के लोग जो हैं वो किस भाषा परिवार को मतलब मानते हैं, किस भाषा को बोलते हैं? तो हम लोग द्रविड़ियन हैं, तो द्रविड़ियन आपके सही जवाब हो जाएंगे। अगला प्रश्न देखिएगा, किस पंचवर्षीय योजना की अवधि 2007 से 2012 तक है? तो पंचवर्षीय योजना में पूछा तो ऑप्शन सी आपका ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना 2007 से 2012 पंचवर्षीय योजना निकालने आता है आपको, फिर बीच में कुछ गैप भी हुआ था तीसरी पंचवर्षीय योजना के बाद, तो वो याद रखिएगा। किस देश के पास विश्व में सबसे अधिक संख्या में पशुएं हैं? तो सबसे ज़्यादा जो पशु है किस देश के पास है? तो ऑप्शन बी भारत के पास। पशुओं का देश के नाम से भी जाना जाता है और भारत में सबसे बड़ा पशु मेला भी आपके यहाँ में राजगीर क्या वो क्या नाम है, सोनपुर में लगता था। अगला प्रश्न है, भारत के किस राज्य में सर्वाधिक पशु घनत्व है? तो सबसे ज़्यादा भारत में पशु घनत्व मतलब पशुओं की जो संख्या सबसे ज़्यादा किस राज्य में है भारत के? सही आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, महाराष्ट्र में है जी। क्या सही है बताइए? भारत के किस राज्य में सर्वाधिक पशु घनत्व है? बिहार नहीं होगा। अब बताइए, महाराष्ट्र नहीं, बिहार भी नहीं, बिहार तो होगा नहीं, आप लोग बताइए भारत के किस राज्य में सर्वाधिक पशु घनत्व है? एक आध तो आंसर कीजिए, तब तक मैं रेस्ट भी कर लूँ। उत्तर प्रदेश अगर आता ना तो सबको पीछे छोड़ देता। राजस्थान, बहुत अच्छे, याद रखिएगा। नहीं, घनत्व पूछ रहा है, सबसे ज़्यादा नहीं पूछ रहा है, तो राजस्थान, बहुत अच्छा, वेरी गुड। अगला देखिएगा प्रश्न, भारत में, भारत के पास विश्व की कितनी प्रतिशत भेड़ें हैं? भेड़ की बात की जा रही है, सही जवाब आपका ऑप्शन हो जाएगा बीस प्रतिशत। अगला देखिए, ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या थी? अभी आपने पढ़ा, तो ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि आपका 2007 से 2012 बारह हो जाएगा। सलेम संबंधित है, तो सलेम किससे संबंधित है? तो लोहा इस्पात उत्पादन से, है ना, तो 175 का आपका ऑप्शन हो जाएगा। सिंगरौली किस चीज़ के लिए प्रसिद्ध है? तो याद रखिएगा सिंगरौली जो है आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, कोयला के लिए प्रसिद्ध है। अगला देखिएगा सिंगरौली, हाँ सिंगरौली कोयला खाद्यान्न। हुगली किस राज्य में है? 177 नंबर प्रश्न देखिए, हुगली जो है आपका किस राज्य में है? तो हुगली आपका, हुगली जगह है, किस राज्य में है जी? तो ऑप्शन बी आपका पश्चिम बंगाल में। अगला प्रश्न आप देखिए, प्रश्न संख्या 178 नंबर, कहाँ हैं आप लोग? अभी तक यहीं पे हैं। 178 देखिए, मानव भूगोल क्रियाशील मानव और अस्थायी पृथ्वी के परिवर्तनशील संबंधों का अध्ययन है, यह किसने कहा था, यह किसका कथन था? सही जवाब आपके हो जाएंगे ऑप्शन नंबर सी, याद रखिएगा एल एन सी सैम्पुल जी द्वारा दिया गया था। अगला है, जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले कारकों में सबसे महत्वपूर्ण कारक कौन सा है? तो सबसे महत्वपूर्ण कारक स्थलाकृति, मिट्टी, प्राकृतिक वनस्पति या जलवायु। तो सबसे जो महत्वपूर्ण देखिए सब है, इसमें से जो है वो सब जो है वो जनसंख्या वितरण को प्रभावित करता है, आपका सब जनसंख्या वितरण को प्रभावित करता है, लेकिन पूछा है सबसे महत्वपूर्ण, तो सबसे महत्वपूर्ण आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी जलवायु। जलवायु पे बहुत ज़्यादा डिपेंड रहता है। देखिए प्रश्न है आपका कि मैसराबी श्रेणी का संबंध निम्न में से किससे है? तो याद है ना मैसराबी संबंध, ऑप्शन ए लौह अयस्क। पनामा नहर किसको किससे जोड़ता है जी? देखिए पहला ऑप्शन है कि पनामा नहर किसको किससे जोड़ता है, ऑप्शन है कैरिबियन को सागर को मैक्सिको की खाड़ी से, बिल्कुल गलत बात है। देख लेते हैं और ऑप्शंस को, ऐसे आंसर डायरेक्ट बोल दूं तो दिक्कत हो जाएगा। प्रशांत महासागर को अटलांटिक महासागर से, चलिए हो गया, यहीं पे फाइनल हो गया है ना, तो फाइनल हो गया। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन एक मानव भूगोल का उपागम नहीं है? प्रश्न अच्छा है, देखिएगा। तो मानव भूगोल का उपागम नहीं, कहीं मात्रात्मक क्रांति नहीं हुआ था मानव भूगोल के अंतर्गत। इनमें से कौन सी एक आर्थिक क्रिया ग्रामीण बस्तियों की मुख्य आर्थिक क्रिया है? तो प्राथमिक आर्थिक क्रिया ग्रामीण बस्तियों की एक मुख्य आर्थिक क्रिया है। पर्वतों एवं ऊंची पठारों पर किस प्रकार की बस्ती पाई जाती है? 185 का आंसर कीजिए। तो पर्वतों एवं पठारों पर किस प्रकार की बस्ती पाई जाती है? 185 का आंसर कीजिए सभी लोग, तब ना पता चलेगा कितना पढ़ते हैं। रागनी ओझा जी बहुत अच्छा, वेरी गुड, बहुत अच्छा रागनी ओझा जी, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा आपने किया आंसर। तो सी वाले बिल्कुल गलत हैं, जिन लोगों ने सी लगाया है गलत है। देखिए बस्ती पूछ रहा है, ध्यान दीजिए, आज बस्ती पूछ रहा है तो बस्ती आपका जो होता है वो आयताकार होता है। अगर यहाँ पर खेती पूछता तो खेती आपका जो होता है वो सीढ़ी नुमा होता है, तो याद रखिएगा, पढ़ाया मैंने बहुत बार, ठीक है। तो सीढ़ी नुमा अगर खेती पूछे तो सीढ़ी नुमा, अब बस्ती पूछे तो आयताकार, इसलिए आपका ऑप्शन डी सही जवाब हो जाएगा। खुशी राजपूत का सही था, कन्हाई जी का भी सही था, बलवंत जी का भी सही था, सक्सेस ओनली का भी सही था, ममता जी का भी सही था। अगला देखिए प्रश्न, भारत के किस राज्य में बा, बांस ड्रिप सिंचाई प्रणाली प्रसिद्ध है? जैसे हम लोग यहाँ पाइप से पानी पटाते हैं ना, लेकिन वहाँ पे बांस ड्रिप प्रणाली आपका प्रसिद्ध है किसमें? तो एक सौ छियासी का आपका ऑप्शन भी हो जाएगा मेघालय में सब जो होता है वो बांस ड्रिप सिंचाई प्रणाली का उपयोग किया जाता है। सतासी देखिएगा प्रश्न है आपका कि भारत के चार महानगरों को जोड़ने वाली सड़क कौन है? स्वर्णिम चतुर्भुज आपने पढ़ा है, प्रश्न पूछता भी है स्वर्णिम चतुर्भुज से आप क्या समझते हैं? तो प्रश्न है कि भारत के चार महानगरों को जोड़ने वाली सड़क को हम लोग स्वर्णिम चतुर्भुज के नाम से जानते हैं, तो याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, लॉरेंस सार क्षेत्र प्रसिद्ध है, किसके लिए प्रसिद्ध है? लॉरेंस सार क्षेत्र प्रसिद्ध है किसके लिए है जी? तो 188 का सही जवाब आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, कोयला के लिए। अगला प्रश्न देखिएगा, रावत भाटा परमाणु ऊर्जा संयंत्र किस राज्य में है? तो रावत भाटा परमाणु ऊर्जा संयंत्र आपका ऑप्शन सी राजस्थान में है। अगला देखिएगा 190 नंबर कि निम्न में से कौन एक रेशेदार फसल नहीं है? कपास, कॉफी, जूट, मेस्टा। तो याद रखिएगा ऑप्शन सी आपका हो जाएगा मेस्टा जो है, कॉफी जो है, सॉरी कॉफी जो है आपका रेशेदार फसल नहीं है, मेस्टा नहीं, कॉफी जो है आपका रेशेदार फसल नहीं है, बाकी आपका कपास, मेस्टा, जूट ये सब आपका रेशेदार फसल है। अगला देखिएगा प्रश्न संख्या 190 नंबर कि निम्न में कौन सा, हाँ एक सौ नब, एक सौ इक्यानवे नंबर, किस वर्ष विश्व की मानव जनसंख्या 6 अरब हुई थी? बहुत अच्छा प्रश्न है, बहुत बार पूछा है इस प्रश्न को, तो ध्यान में रखिएगा। ऑप्शन डी आपका 1999 में है ना। अगला प्रश्न देखिएगा, निम्नलिखित में से किस वर्ष मानव की जनसंख्या 6 अरब हुई है? उन्नीस सौ निन्यानवे। निम्न में से कौन एक उत्तर पूर्वी भारत का दक्षिणतम राज्य है? तो उत्तर पूर्व, उत्तर पूर्वी भारत का दक्षिणतम राज्य पूछ रहा है, तो ऑप्शन सी आपका हो जाएगा मणिपुर। ऐसे नहीं पूछ रहा है कि भारत का दक्षिणतम राज्य है, भारत का दक्षिणतम नहीं पूछ रहा है, उत्तर पूर्वी भारत का दक्षिणतम राज्य, वो आपने बहनों के बारे में सुना था ना, तो मणिपुर। अगला देखिएगा प्रश्न, कालाहारी मरुस्थल में कौन सी जनजाति निवास करती है? तो बुशमैन नाम की जनजाति है। तो एक सौ तिरानवे का हम लोग ऑप्शन देखेंगे तब हम लोग को पता चलेगा, अभी देख लेते हैं। देखिए बुशमैन है ना, तो ऑप्शन ए आपका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब देखिए एक सौ चौरानवे नंबर प्रश्न देखिए, मेगानगर की जनसंख्या कितनी होती है? तो मेगानगर की जो जनसंख्या होती है साथियों 194 का सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए 10 लाख। अगला प्रश्न देखिएगा, फरीदाबाद किस राज्य का एक शहर है? तो फरीदाबाद जो है सही आंसर आपके हो जाएंगे ऑप्शन नंबर डी हरियाणा का। अगला देखिए, गेहूं की खेती के लिए आदर्श, आदर्श तापमान कितना होना चाहिए? ठंडे के दिनों में होता है, यानी कि 10 से 20 डिग्री सेल्सियस तापमान रहता है, उसी में गेहूं होता है। तो 196 का ऑप्शन भी हो जाएगा। तापमान अभी 110 से 20 डिग्री सेल्सियस के आसपास है ना, तो इसलिए आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। सरदार पर सरोवर परियोजना किस नदी पर है? तो सरदार सरोवर परियोजना की अगर हम लोग बात करें तो ऑप्शन है नर्मदा नदी पर। बाबा बुदन की पहाड़ी कहाँ में है दोस्तों? तो 198 का सही आंसर आपका हो जाएगा, याद रखिए ऑप्शन है कर्नाटक में। और 199 नंबर है, निम्नलिखित याम्योत्तर में से कौन सा भारत का मानक यामोत्तर है? तो देखिए ये जो दिया गया है लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड, तो इसमें से कौन जो है वो भारत का है? तो एक 199 का आपका ऑप्शन सी बिरासी डिग्री तीस मिनट पूर्व आपका भारत का है। अगला देखिएगा, मानव भूगोल विचारकों में के विकास की अभिव्यंजना है कि न कि भौगोलिक ज्ञान के विस्तार और खोज का कोई तात्कालिक परिमाण है, यह परिभाषा किसने दी है? तो मानव भूगोल का जो है यह जो परिभाषा है वो किसने दिया था? तो सही आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा विडाल डी ला ब्लास ने। तो विडाल डी ला ब्लास का ये डिफिनीशन था, ठीक है, तो याद रखिएगा। टोटल हम लोगों ने अभी तक 200 प्रश्न कर लिया है। अगर आप लोग इजाज़त दें तो आगे कराएंगे, अन्यथा आज के लिए इतना ही रहने दिया जाए। नहीं तो मेरा तो मन है कि कम से कम हम लोग जितना टारगेट है हम लोग का उतना कर ही लेते हैं, क्योंकि फिर हम लोग को क्वेश्चन बैंक भी तो करना है, है ना जी। तो क्वेश्चन बैंक करना है तो अगर हम लोग आज छोड़ देंगे तो फिर क्वेश्चन बैंक के लिए समय ही नहीं बचेगा, बाकी और भी विषय हैं तो लगे हैं तो पूरा खत्म ही कर देते हैं, ठीक है। आगे देखिए, देखिए 201 नंबर है कि एंथ्रोपोजियोग्राफी नामक पुस्तक किसने लिखा है? तो 201 का सही जवाब आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा रैटजेल। एंथ्रोपोजियोग्राफी, हाँ रैटजेल ने लिखा है। अगला प्रश्न देखिएगा, 1990 का दशक भूगोल के किस उपागम, उपागम के लिए जाना जाता है? तो याद रखिएगा सही आंसर है नो सर जी, करवा दीजिए, आजे करवाइए, हाँ आजे करवा दे रहे हैं। 1990 का दशक भूगोल के किस उपागम के लिए जाना जाता है? सही आंसर आपका हो जाएगा 202 का ऑप्शन नंबर बी आधुनिकतावाद। अगला देखिएगा उत्तर आधुनिकतावाद। <laughs> अगला देखिएगा प्रश्न संख्या है, नियतिवाद के विचारक कौन थे? नियतिवाद के विचारक कौन थे? सही जवाब आपके ऑप्शन डी हो जाएगा। देखिए ई कॉन्ट, हमबोल्ट, रीटर सब नियतिवाद के विचारक। अगला प्रश्न देखिएगा, निम्नलिखित में कौन एक प्रतिकर्ष कारक नहीं है? कभी कभी पूछता है कि अपकर्ष कारक नहीं है, कभी कभी पूछता है प्रतिकर्ष कारक नहीं है। जलाभाव प्रतिकर्ष कारक है, बेरोजगारी प्रतिकर्ष कारक है, चिकित्सा या शैक्षणिक सुविधाएं ये आपका अपकर्ष कारक है, इसलिए यही आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, विश्व में सर्वाधिक जनसंख्या केंद्रित है कहाँ में? पर्वतीय क्षेत्रों में, पठारी क्षेत्रों में? ना भाई, पर्वतीय क्षेत्रों में रहेगा जनसंख्या इतना नहीं रहेगा, पठारी क्षेत्रों में भी नहीं रहेगा जनसंख्या इतना। चलिए और ऑप्शंस पे हम लोग अपना ध्यान केंद्रित करते हैं, आंसर करते हैं मैदानी में या मरुस्थलीय प्रदेशों में। तो मेरे अनुसार तो आपका ऑप्शन सी ही लगता है, मैदानी में। तो ऑप्शंस को देखिएगा, आंसर हो जाएगा। देखिए दक्षिण पूर्वी एशिया में जनसंख्या केंद्रित है बाढ़ मैदान में, समतल क्षेत्रों में, उच्च द, उच्च दोआबों में पर या नदी घाटियों के उच्च भागों पर। तो सबसे ज़्यादा जो है वो समतल क्षेत्रों में है ना, तो दो सौ छः का आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। और दक्षिण पूर्वी एशिया में नदी घाटियों पे भी ज़्यादातर जनसंख्या आपका निवास कर जाता है, ठीक है, लेकिन समतल मैदान पे भी ज़्यादा जनसंख्या आपकी निवास करती है, तो ऑप्शन बी ही आपका समतल क्षेत्र हो जाएगा, याद रखिएगा। 207 देखिए, 1850 ईस्वी में विश्व की जनसंख्या कितनी थी? तो याद रखिएगा 207 का सही जवाब आपका ऑप्शन बी हो जाएगा 100 करोड़। अगला प्रश्न देखिएगा, विश्व में सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश कौन सा है? तो सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश अभी तो एनसीईआरटी के कारण ही चलना है, मैंने बार बार आपको बोला है, तो अभी आपको चीन ही बताना है। हालांकि आपको पता है कि भारत ने इसको पार कर दिया है, भारत विश्व का सबसे ज़्यादा populated country in the world बन चुका है, लेकिन अकॉर्डिंग टू अभी हम लोग को उसी के अनुसार तो सही आंसर आपके चीन ही होंगे। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से कौन सा क्षेत्र कम घनत्व वाला नहीं है? कम घनत्व वाला नहीं है। आराधना, दक्षिण पूर्वी एशिया, विषुवतीय प्रदेश, ध्रुवीय प्रदेश, इसके बारे में नहीं पता, इसके बारे में नहीं पता सर। अरे ये तो पता है ना सर कि दक्षिण पूर्वी एशिया आपका सघन है सर, सघन मतलब ज़्यादा जनसंख्या वाला, और यहाँ पर पूछा है कम घनत्व वाला नहीं है, तो सिंपल सा ऑप्शन भी हो जाएगा सर दक्षिण पूर्वी एशिया। अगला देखिए, इक्कीसवीं शताब्दी के प्रारंभ में विश्व की जनसंख्या दर्ज की गई थी। तो जब इक्कीसवीं शताब्दी की शुरुआत हुई थी तो टोटल जो था वो विश्व की जनसंख्या कितनी थी दोस्तों? तो याद रखिएगा 210 का आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 600 करोड़। अगला प्रश्न देखिएगा, 530 नहीं 600 करोड़। अगला देखिएगा, किस द्वीप में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व पाया जाता है? पूछ दिया ना द्वीप में, तो याद रखिएगा सबसे ज्यादा जो है जनसंख्या घनत्व जावा द्वीप में आपका पाया जाता है। अगला देखिएगा, निम्नांकित में से किस देश में न्यूनतम जन्म दर पाई जाती है? पूरे विश्व की बात की जा रहा है तो पूरे विश्व में न्यूनतम जन्म दर आपका कहाँ में पाया जाता है? जो विकासशील देश होगा, जो विकसित देश होगा, सॉरी जो विकासशील नहीं, जो विकसित देश होगा, तो अमेरिका आपका विकसित देश है, तो अमेरिका में ज़्यादातर न्यूनतम जन्म दर होगा, वहाँ के सारे लोग शिक्षित हैं, इसलिए आपका सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न देखिए, विश्व में सबसे अधिक प्रजनन दर वाला देश कौन सा है? सबसे ज्यादा प्रजनन यानी कि जन्म कहाँ में होता है, किस देश में होता है? सही आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा नाइजीरिया में सबसे ज्यादा जन्म होता है। आपने नाइजीरिया का जनसंख्या पिरामिड देखा होगा ना, बच्चों की संख्या देखे थे आप कितना ज्यादा था, तो वही नाइजीरिया। जनसंख्या पिरामिड चैप्टर थर्ड में आपको पढ़ने के लिए मिल जाएगा Geography में। निम्नांकित में से कौन सा आयु वर्ग नहीं है? तो 15 से उनसठ है ये है, 60 वर्ष से अधिक है ये, 90 वर्ष से अधिक जो है यही आयु वर्ग के अंतर्गत नहीं आता है, तो ऑप्शन डी आपका हो जाएगा सही जवाब, क्योंकि हम लोगों ने 0 से 14 वर्ष के बारे में भी पढ़ा है, हम लोगों ने 15 से उनसठ वर्ष के बारे में भी पढ़ा है, हम लोगों ने 60 वर्ष से अधिक वर्ग के बारे में भी पढ़ा है, तो हम लोगों ने पढ़ा किसको नहीं है, तो 90 वर्ष से अधिक को नहीं पढ़ा, इसलिए जनसंख्या का प्रतिनिधित्व नहीं करता, ये आयु वर्ग आपका नहीं है। विश्व में सबसे अधिक नगरीकृत देश कौन है आपका? तो सबसे अधिक, सबसे ज़्यादा जो नगर है वो किस देश में है दोस्तों? तो ऑप्शन बी आपका ग्रेट ब्रिटेन में सबसे ज़्यादा जो है वो नगर है। अगला प्रश्न देखिएगा, निम्नलिखित में से किसने संयुक्त अरब अमीरात को, को लिंग अनुपात को निम्न किया है? संयुक्त अरब अमीरात में जो लिंग अनुपात है उसको कम करने का कारण किसको जाता है? ऑप्शन को पढ़ेंगे तब आंसर क्लियर होगा। ऑप्शन है पुरुष कार्यशील जनसंख्या का चयनित प्रवास, पुरुषों की उच्च जन्म दर, स्त्रियों की निम्न जन्म दर या स्त्रियों का उच्च उत्प्रवास। तो देखिए सही आंसर आपका इसका होगा ऑप्शन है पुरुष कार्यशील जनसंख्या का चयनित प्रवास। मतलब कि क्या हुआ है संयुक्त अरब अमीरात में क्या हुआ है, ज्यादातर जो है वहाँ के पुरुष दूसरे देशों में कार्य करने के लिए चले गए हैं, जिसके कारण से वहाँ का लिंग अनुपात जो है वो निम्न हुआ है। अगला प्रश्न देखिएगा, 217 नंबर प्रश्न देखिए, सौ प्रतिशत शहरी जनसंख्या वाले देश का नाम है। तो याद रखिएगा सौ प्रतिशत जो शहरी जनसंख्या जो है सिंपल सा है, बनाया बताया गया है आपको, सिंगापुर में है आपका हंड्रेड प्रतिशत आपका जो है वो शहरी जनसंख्या। निम्नलिखित में से कौन सा विकास का सर्वोत्तम वर्णन करता है जी? 2018 का ये प्रश्न, दो अठारह नंबर प्रश्न है, पूछा गया प्रश्न आपके एग्जाम में। विकास का सर्वोत्तम वर्णन कौन करता है? तो गुण में धनात्मक परिवर्तन, ठीक है। तो ऑप्शन बी आपका हो जाएगा, जब गुण में धनात्मक परिवर्तन होता है दोस्तों उसी को कहा जाता है विकास का सबसे ये सर्वोत्तम वर्णन करता है। निम्नलिखित में से कौन सा देश उच्च मानव विकास वाला नहीं है? तो याद रखिएगा आपका ऑप्शन डी हो जाएगा मिस्र जो है, नॉर्वे जो है उच्च मानव विकास वाला है, अर्जेंटीना भी है, जापान भी है। नॉर्वे तो सबसे पहले में आता है। उच्च मानव विकास सूचकांक की अगर बात करें तो नॉर्वे सबसे पहले में आपका आता है। सही आंसर आपका मिस्र हो जाएगा, ठीक है। तो option D is the right answer, ठीक है। तो मिस्र आप लोग याद रखिएगा कि ये उच्च मानव विकास वाला नहीं है। अगला देखिएगा, उच्च जन्म दर एवं उच्च मृत्यु दर वाला महाद्वीप है। तो उच्च जन्म दर एवं उच्च मृत्यु दर दोनों, यानी कि यहाँ पर दोनों जन्म दर भी ज्यादा मृत्यु दर भी ज्यादा किस महाद्वीप में है? सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा अफ्रीका में, ठीक है। देखिए इसीलिए ना मैंने आपको बोला कि जनसंख्या वृद्धि दर कहाँ का सर्वाधिक है, तो आपका अफ्रीका। अगला देखिएगा प्रश्न संख्या 221, निम्नलिखित में से किस देश का मानव विकास सूचकांक भारत से उच्च नहीं है? तो भारत से उच्च देखिए इसमें से जो भी यहाँ पे ऑप्शन दिए गए हैं, जैसे आपका ट्रिनिडाड है, म्यांमार है, टो, टोबैगो है, ये सब भारत से ऊंचा है, लेकिन श्रीलंका जो है वो भारत से कम में आता है, इसलिए ऑप्शन ए आपके सही जवाब हो जाएंगे। अगला प्रश्न देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा देश उच्च मानव स्तर में सम्मिलित नहीं है? तो उच्च मानव स्तर नॉर्वे तो सम्मिलित है ही है, भारत भी सम्मिलित है आपका। 222 ध्यान से देखिएगा, भारत नहीं सम्मिलित है, है ना जी। 222 का आपका ऑप्शन भी हो जाएगा, भारत जो है उच्च मानव विकास के अंतर्गत नहीं आता, नॉर्वे तो आता है, ऑस्ट्रेलिया भी आता है, कनाडा भी आता है आपका उच्च मानव विकास में। फूलों की कृषि क्या कहलाती है दोस्तों? तो फूलों की कृषि पुष्पोत्पादन, यानी कि इसको फ्लोरिकल्चर के नाम से भी जाना जाता है। तो याद रखिएगा ऑप्शन ए आपके सही जवाब हो जाएंगे। निम्न प्रदेशों में से किसमें विस्तृत वाणिज्य अनाज कृषि नहीं की जा सकती है? तो विस्तृत वाणिज्य अनाज कृषि अमेजन बेसिन में आपके नहीं किए जा सकते हैं, तो ऑप्शन नंबर डी आपके सही जवाब हो जाएंगे। नेक्स्ट प्रश्न आप देखिए, निम्न कृषि की प्रकारों में कौन कर्तन दहन कृषि का एक प्रकार है? हाँ मेरी बातों को सुन लीजिए, कर्तन दहन कृषि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको स्थानांतरणशील कृषि के नाम से भी जाना जाता है। तो सही जवाब आपके हो जाएंगे मिल्पा के नाम से भी जाना जाता है, लतांग के नाम से भी जाना जाता है, कर्तन दहन कृषि को स्थानांतरणशील कृषि के नाम से भी जाना जाता है, आदिकालीन निर्वाह कृषि के नाम से भी जाना जाता है। तो ये प्रश्न पूछ रहा है कि कर्तन दहन कृषि का एक प्रकार है, तो आदिकालीन निर्वाह कृषि आपके सही जवाब हो जाएंगे। अगला देखिएगा प्रश्न संख्या 226, निम्न में से कौन सी एकल कृषि नहीं है? मतलब जो एक बार, दो बार, तीन बार भी किया जा सकता है, कौन सा वो कृषि है जो कि एकल कृषि नहीं है? तो सही जवाब आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी मिश्रित कृषि को एकल कृषि के रूप में नहीं रख सकते हैं। अगला देखिएगा, कि निम्न में से कौन सी रोपण कृषि की फसल है? तो वही रोपण मतलब बागानी फसल, तो कहवा भी आपका, रबर भी आपका, गन्ना या सभी। तो 227 का आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा जी? 227 का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सभी। और एक बात याद रखिएगा भाई, अभी एक प्रश्न आया था चावल वाला, तो याद रखिएगा गन्ना आपका क्या है? गन्ना आपका रोपण फसल में आता है जी? बताइएगा एक बार, गन्ना रोपण फसल में आता है? गन्ना इज एन एग्जाम्पल ऑफ रोपण कृषि, सभी लोग बताएंगे। हाँ नहीं है, नहीं है ना, तो इसीलिए आपका यहाँ पर प्रश्न होना चाहिए सभी नहीं, यहाँ पर ऑप्शन को चेंज होना चाहिए, है ना। यानी कि यहाँ पर प्रश्न देना चाहिए कि निम्नलिखित में से कौन रोपण कृषि की फसल नहीं है, है कि नहीं? तो इस तरह से ध्यान रखिएगा। अगला देखिए क्या नंबर आ गया, हाँ अभी 227 के बाद 228 में जाना है। टेंशन मत लीजिए, अब जल्दी से, कितना अभी आधा घंटा है, छः बजे से पहले ख़त्म कर दूंगा, छः बजे से पहले आपको 300 प्रश्न मैं करा दूंगा। देखिए भारत में सर्वप्रथम सूती वस्त्र उद्योग की स्थापना कहाँ की गई थी? तो सबसे पहले अगर सूती वस्त्र उद्योग की स्थापना की गई दोस्तों, ऑप्शन सी कोलकाता आपके सही जवाब हो जाएंगे। अगला देखिए, कागज का मुख्य उत्पादक राज्य कौन सा है? तो कागज में अग्रणी उत्पादक राज्य की बात करें तो ऑप्शन डी आपका पश्चिम बंगाल हो जाएगा। Tata iron and steel company कहाँ पर स्थित है? देखिए ये Tata iron and steel company जो है ये आपका ऑप्शन सी जमशेदपुर में स्थित है, है ना। अगला देखिए, अगला देखिए यूनियन पैसिफिक रेल मार्ग कहाँ है? तो यूनियन पैसिफिक रेल मार्ग आपका ऑप्शन ए संयुक्त राज्य अमेरिका हो जाएगा। सबसे बड़ी जहाजी नहर, नहर कौन सी है? सबसे बड़ी जहाजी नहर की बात करें तो स्वेज नहर आपका हो जाएगा। अगला देखिए, प्रथम पंचवर्षीय योजना कब लागू किया गया था? तो प्रथम पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन तक चला था, ऑप्शन सी हो जाएगा आपका। प्रति, प्रति हजार पुरुषों की तुलना में स्त्रियों की जनसंख्या को क्या कहते हैं? तो इसको लिंगानुपात के नाम से जानते हैं हम लोग। तो याद रखिएगा, प्रश्न पूछ सकता है कि लिंगानुपात से आप क्या समझते हैं, तो इसको आप डिफिनीशन के रूप में कर सकते हैं कि प्रति हजार पुरुषों की तुलना में स्त्रियों की संख्या को ही लिंगानुपात कहा जाता है। अगला प्रश्न देखिएगा, मानव का प्राचीनतम क्रियाकलाप क्या था? तो मानव क्या करता था? आखेटन करता था, पशुपालन करता था, ये सब कार्य करता था। लेकिन प्रश्न पूछ रहा है कि मानव का प्राचीनतम क्रियाकलाप क्या था? पशुपालन नहीं था, पशुपालन से पहले ये लोग शिकार करते थे, इसलिए 35 का ऑप्शन ये हो जाएगा आखेटन मतलब शिकार, शिकार करना और संग्रहण मतलब कि एकत्रित करना। क्लियर। अगला देखिए, किस फसल के बुनाई के समय कम तापमान चाहिए? धान, जूट, कपास या गेहूं? अपने से एग्जाम्पल लीजिए, गेहूं के टाइम में इसमें से कौन सा जो है जिसके टाइम में आपको कम चाहिए? गेहूं जाड़े के दिन में होता है तो सिंपल सा टर्म्स है सर, कपास, जूट ये सब तो होता है आपका। गेहूं जो होता है जाड़े के दिन में होता है तो इसके लिए ना तापमान कम चाहिए, तो ऑप्शन डी आपका हो जाएगा, है कि नहीं। अगला देखिए, विनिर्माण का मतलब क्या होता है? तो विनिर्माण का मतलब होता है हाथों से बनाना, ठीक है, तो ऑप्शन ए आपका सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में कौन द्वितीय क्रियाकलाप नहीं है? तो द्वितीय क्रियाकलाप मछली पकड़ना आपका प्राथमिक क्रियाकलाप है जी, तो यही सही आंसर आपका हो जाएगा। लौह प्रगलन, टोकरी बनाना, वस्त्र निर्माण करना, ये सब आपके द्वितीय क्रियाकलाप में ही आते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, निम्नलिखित महाद्वीपों में से किसमें विश्व व्यापार का सर्वाधिक प्रवाह होता है? तो निम्नलिखित महाद्वीपों में किससे विश्व व्यापार का सर्वाधिक प्रवाह होता है? सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उत्तरी अमेरिका का। अगला प्रश्न देखिएगा, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की नगरीय आबादी कितनी है? तो अब देखिए यहाँ पर ऐसे प्रश्न पूछ दिया, 31% अभी मैंने पढ़ाया है तो 31 वाले ऑप्शन को टिक कर देंगे। अब पॉइंट पॉइंट ये सब हम लोग को नहीं देखना है, हम लोग का अप्रोक्स में चलना है, आंसर को कर देना है, है कि नहीं। चलिए आते हैं प्रश्न संख्या अपना, हुगली औद्योगिक प्रदेश का केंद्र है कहाँ का? तो हुगली कोल देखिए हुगली औद्योगिक प्रदेश का केंद्र है कोलकाता हावड़ा, कोलकाता मदनीपुर, कोलकाता रिसरा या कोलकाता कौन कौन नगर है? तो सही आंसर आपका ऑप्शन हो जाएगा हावड़ा, कोलकाता हावड़ा। देखिए भारतीय रे, भारतीय रेल की शुरुआत कब हुई थी? अठारह सौ तिरपन में, याद रखना है। कोची पतन कहाँ में अवस्थित है? तो कोची पतन जो है दोस्तों वो आपको याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर सी आपका हो जाएगा केरल। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, धारावी मलिन बस्ती आपका कहाँ में है? तो मुंबई में है। और अगला प्रश्न देखिए, विस्तृत व्यापारिक अनाज उत्पादन कृषि नहीं की जा सकती है किस क्षेत्र में? तो अमेजन बेसिन में। तो आपका ऑप्शन डी। देखिए एक ही प्रश्न को बार बार बहुत तरीके से घुमा घुमा के पूछ रहा है, अगर एक बार आपने याद कर लिया तो आप आंसर इसका लगा सकते हैं। अगला प्रश्न देखिएगा, 2011 की जनगणना के अनुसार किस राज्य की जनसंख्या घनत्व सबसे कम है? जनसंख्या घनत्व अभी ऊपर में मैंने पढ़ाया है, प्रश्न को दो बार रिपीट किया गया, अरुणाचल प्रदेश को। अगला प्रश्न देखिएगा, 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार की जनसंख्या थी, कितनी जनसंख्या थी? सही आंसर आपका ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा 10.41 करोड़। अगला देखिए, निम्नलिखित राज्यों में से किसकी जनसंख्या सर्वाधिक है? किसकी जनसंख्या सबसे अधिक है? उत्तर प्रदेश का सबसे ज्यादा जनसंख्या, पूछने वाली बातें नहीं है। अगला प्रश्न देखिएगा, शुष्क क्षेत्रों में मृदा अपरदन का मुख्य कारण क्या है? देखिए मृदा अपरदन, तो जहाँ पे सूखा क्षेत्र होता है वहां पर मृदा अपरदन जो होता है दोस्तों वो किसके कारण होता है? सूखे क्षेत्रों में पानी के कारण होता है। तो यहाँ पर अनालविका नहीं, सिल्ट नहीं, वायु अपरदन नहीं, इनमें से कोई नहीं हो जाएगा, क्योंकि शुष्क प्रदेशों में मृदा अपरदन जो होता है ज्यादातर जनरली पानी के कारण। अगला देखिएगा प्रश्न 250 है, निम्नलिखित में कौन मानव और पर्यावरण के बीच अन्योन्य क्रिया का सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारक है? तो प्रौद्योगिकी जो होती है किसी भी समाज के उत्थान के लिए बहुत बड़ा अपना योगदान अदा करती है। तो पर्यावरण के बीच और मानव के बीच अन्योन्य क्रिया का जो सबसे बड़ा है वो आपका प्रौद्योगिकी टेक्नोलॉजी जो है वो अदा करता है। तो ऑप्शन बी आपका सही जवाब हो जाएगा। नियतिवाद संकल्पना में किस घटक को महत्वपूर्ण माना गया है? तो पर्यावरणीय घटक को महत्वपूर्ण माना गया है, तो याद रखिएगा। तो आपका प्राकृतिक घटक आपके ऑप्शन ए सही जवाब हो जाएंगे। और संभववाद में आपका मानवीय घटक, तो याद रखिएगा संभववाद में आपको मानवीय घटक लगाना है। अभी मैंने आपको बताया सी, लेकिन आप ध्यान रखिए आप जो तेज बच्चा होगा वो मानवीय घटक को लगा के आएगा, और जो बच्चा क्वेश्चन बैंक से पढ़ने वाला होगा वो ऑप्शन सी को लगा के आएगा। तो आपको तेज बनना है, आप संभववाद में पूछे तो आप मानवीय घटक को लगाइएगा, और ये पूछे पर्यावरणीय निश्चयवाद में पूछे तो आप प्राकृतिक घटक को लगाइएगा। निम्नलिखित में कौन प्राथमिक क्रियाकलाप है? खेती, व्यापार, बुनाई या जूट उद्योग। तो खेती जो है दोस्तों वो प्राथमिक क्रियाकलाप है, व्यापार तृतीयक है, बुनाई आपका द्वितीयक है, जूट उद्योग आपका द्वितीयक है। अगला प्रश्न देखिएगा, नेताजी सुभाष चंद्र बोस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ में है? तो सही आंसर आपके हो जाएंगे ऑप्शन नंबर बी पश्चिम बंगाल में। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन पश्चिमी भारत का नदी बेसिन है? तो पश्चिमी भारत में इनमें से कौन सी जो नदी बेसिन है जो पश्चिमी भारत से संबंधित है? माही बेसिन। अगला देखिए, निम्नलिखित राज्यों में कहाँ पे गोंडवाना कोयला प्रसिद्ध है? तो गोंडवाना कोयला जो क्षेत्र है वो किस राज्य में है दोस्तों? ऑप्शन डी झारखंड में है। अगला प्रश्न है, हथकरघा उद्योग है, तो हथकरघा आपका या आपका स्वच्छंद उद्योग की, आधारभूत उद्योग की कुटीर उद्योग। देखिए हथकरघा का मतलब हाथ से मशीन को चलाना, तो ये आपका कुटीर उद्योग के अंतर्गत आ जाएगा। लघु उद्योग से थोड़ा सा ये आपका छोटा है ना, कुटीर उद्योग घर में ही लोग करते हैं हथकरघा, तो कुटीर उद्योग आ जाएगा। नोआमुंडी लौह अयस्क क्षेत्र कहाँ में है? स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, सही आंसर आपका ऑप्शन भी हो जाएगा झारखंड में। अगला प्रश्न देखिए, भारत में हरित क्रांति कब शुरू हुई थी? तो भारत में हरित क्रांति की शुरुआत जो हुई थी 1960 या 70 के दशक में, 1960 या 70 के दशक में, बहुत अच्छे, ऑप्शन बी 1960 के दशक में। अगला प्रश्न देखिएगा, कोलकाता पतन स्थित है, कहाँ में स्थित है? सही आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा पश्चिम बंगाल में। अगला प्रश्न है, भारत में हरित क्रांति शुरू हुई थी किस राज्य से शुरू हुई शुरू हुई थी जी? पंजाब से आपका शुरुआत इसका हुआ था। निम्नलिखित रोगों में कौन वायुजन्य नहीं है, मतलब हवा से नहीं होता है? तो याद रखिएगा सही आंसर आपका ऑप्शन सी अतिसार। अभी आपने पढ़ा है अतिसार जो है जल से होता है, अभी आप ऊपर मैंने पढ़ाया मैंने, अतिसार जो होता है वो जल से होता है। ऊपर में एक टेलीग्राम का लिंक है, ज्वाइन कर लीजिएगा। ओपेक जिसका फुल फॉर्म होता है organisation of petroleum exporting countries का मुख्यालय कहाँ में है? तो ओपेक का जो मुख्यालय है वो आपका वियना में है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन व्यवसायिक नगर है? तो याद रखिएगा व्यवसायिक नगर आपका पीटर्सबर्ग हो जाएगा दोस्तों, व्यवसायिक मतलब व्यवसाय के लिए। अगला प्रश्न है, उत्तर अटलांटिक मार्ग जोड़ता है, बार बार हम लोगों ने इस प्रश्न को किया है कि उत्तरी अमेरिका को ये यूरोप से जोड़ता है, तो ऑप्शन ए ही आपका इसका सही जवाब हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं, प्रश्न संख्या दो सौ पैंसठ नंबर क्या कहता है कि निम्नलिखित में कौन ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है? तो ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कैनबरा है, जिसे नवनियोजित नगर के नाम से भी जाना जाता है। अदीस अबाबा को नवीन पुष्प के नाम से जाना जाता है। उच्च परिमाण और स्तर वाले अन्वेषण से संबंधित क्रियाकलापों को पंचम क्रियाकलाप कहा जाता है, याद रखिएगा ऑप्शन बी आपका हो जाएगा दो का। उच्च परिणाम और स्तर वाले अन्वेषण वाले आपके पंचम हो जाएंगे। निम्नलिखित राज्यों में किसमें कैगा नाभिकीय ऊर्जा केंद्र अवस्थित है? कैगा नाभिकीय ऊर्जा केंद्र अगर आपसे पूछे तो ऑप्शन सी आपका कर्नाटक हो जाएगा। वैलाडिला लौह अयस्क क्षेत्र किस राज्य में स्थित है? सही आंसर आपका ऑप्शन डी छत्तीसगढ़ हो जाएगा। और फिर पूछे आपका कि केंदुझर मैंगनीज क्षेत्र स्थित है, कहाँ में स्थित है? सही आंसर आपका ऑप्शन ए उड़ीसा हो जाएगा, ठीक है।